हेलो एवरीवन, हेलो प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल? A very good morning to all of you. Semiconductor एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। हमने इस prabal batch में दो चैप्टर ऑलरेडी फिनिश कर दिए हैं। आज हम लोग semiconductors की पूरी थ्योरी खत्म करेंगे। आप सोच रहे होंगे semiconductors की थ्योरी है क्या, मतलब थ्योरी इसमें आता है क्या? तो मैं आपको थोड़ा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अभी दिखाऊंगा पिछले तीन चार साल का, और आप देख लीजिएगा कि थ्योरी semiconductors में कितना ज़रूरी है और थ्योरी करके ही आप कितने सारे नंबर ला सकते हैं। बाकी थ्योरी के साथ साथ जितने भी फॉर्मूलाज इन्वॉल्व हैं, जितने भी न्यूमेरिकल्स इन्वॉल्व हैं, वो सब भी हम लोग देखेंगे, ठीक है। पहले तो बेटा एक बात बता दो, क्या मैं लाइव आ चुका हूं? I think मैं लाइव आ चुका हूंगा, है ना? Yes I am live I guess, yes I am live I guess, yes I am live. चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। और बच्चों बताओ क्या हाल चाल है आपके? Good morning, good morning everyone, good morning बेटा, गुड मॉर्निंग। क्या बात है, क्या बात है, फुल जोश है ना? जोश फुल होना चाहिए भाई, जोश की बिल्कुल भी कमी नहीं होनी चाहिए, जोश हमेशा की तरह फुल होना ही चाहिए, है ना? चलिए आइए शुरू करते हैं क्लास को, ठीक है। तो मैं आपको बोल रहा था ना कि पहले मैं आपको ये दिखा देता हूं एक बार कि भाई क्यों सेमीकंडक्टर की थ्योरी को पढ़ना इतना जरूरी है। देखो मैं कहाँ हूं, मैं दिखाई क्यों नहीं दे रहा हूं, एक सेकेंड यार, ये क्या कुछ दिक्कत हो गई क्या कल के जैसा साउंड वाला जो दिक्कत हुआ था? एक सेकेंड ना, हम्म, नहीं ठीक तो है सब कुछ, राइट? सब कुछ सही है ना? कैमरा अभी काम चला लो, कैमरा थोड़ा सा डिस्टॉर्टेड सा दिख रहा होगा, फिलहाल के लिए काम चला लो, बाकी सब सही है, ठीक है ना। नोट्स आपको दे दिया, पिछले लेक्चर का नोट्स दे दिया, टेलीग्राम पे चेक कर लो, थोड़ा लेट हो गया था बट आज सुबह सुबह अभी थोड़ी देर पहले ही डाला है नोट्स, ठीक है। तो नोट्स आपके सेशन में डाल दिया गया है, आप उसको जरा एक बार चेक कर लीजिएगा, it is there already, है ना। वन सेकेंड, चलिए तो मैं आपको सबसे पहले तो बेटा ये दिखा देता हूं ना कि क्यों हमारे लिए semiconductors की थ्योरी को पढ़ना इतना जरूरी है, ठीक है ना। तो आप अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखेंगे, 2021 का क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे आप, ठीक है, 2021 का आप क्वेश्चन देख लीजिए बेटा, तो आपको थ्योरी बेस पे क्वेश्चन आया था, ठीक है। 2021 में ही दूसरा क्वेश्चन देख लीजिए, दो क्वेश्चन आए थे, थ्योरी बेस पे क्वेश्चन आया था। 2020 में चले जाइए, थ्योरी बेस पे क्वेश्चन आया था। 2020 का एक और क्वेश्चन आया था टेम्परेचर कोफिशिएंट वाला, उसमें भी semiconductors इन्वॉल्व था, थ्योरी पे क्वेश्चन आया था। 2019 पे आप चले जाइए, थ्योरी पे क्वेश्चन आया था। मतलब आप देख रहे हैं बेसिक प्रॉपर्टीज ऑफ semiconductors आपको कितने अच्छे से क्लियर होना चाहिए उसकी थ्योरी, क्योंकि लगातार आप देख रहे हैं कि पिछले तीन साल से थ्योरेटिकल क्वेश्चन ही पूछा जा रहा है।
और इसमें जो न्यूमेरिकल है वो बहुत कम है, है पूरा थ्योरी का थ्योरी, और डायरेक्ट क्वेश्चन यहां से आ जाता है। तो अगर थ्योरी पढ़ने के लिए तैयार हो तो एक बार दिल बना दो यार, है ना। बहुत जबरदस्त तरीके से थ्योरी पढ़ाऊंगा, एक भी पॉइंट नहीं छूटेगा, एक भी पॉइंट स्किप नहीं होगा। चाहे दो घंटे की बजाय तीन घंटे लग जाएं, चाहे चार घंटे लग जाएं, चार घंटे लगेंगे नहीं वैसे, दो घंटे में हो जाएगा, लेकिन पूरा एक एक न्यूक एंड कॉर्नर हम लोग टच करेंगे। लॉजिक गेट्स आज नहीं करेंगे, लॉजिक गेट्स एक अलग चैप्टर है तो अलग से होगा, बट semiconductors का एक एक कोना कोना आज हम लोग ढंग से कंप्लीट करेंगे, ठीक है ना। प्रैक्टिस सेशन आज है, आज से प्रैक्टिस सेशन स्टार्ट हो रहा है। आज शाम को पांच बजे ग्रेविटेशन का प्रैक्टिस सेशन है, ठीक है। पोल करके करेंगे कुछ क्वेश्चंस, कुछ को बिना पोल के करेंगे। कहां पे होगा? स्पेशल क्लास पे होगा। लिंक कहां मिलेगी? मेरे टेलीग्राम चैनल पे आपको इसका लिंक मिल जाएगी, ठीक है ना। तो आप देख लीजिएगा, टेलीग्राम पे ऑलरेडी लिंक डाल भी दिया है। अगर आप मेरे टेलीग्राम पे नहीं है बेटा तो आप मेरे टेलीग्राम ज्वाइन भी कर लीजिए। टेलीग्राम का लिंक ये है, feel with Gaurav Gupta sir, ठीक है, feel with Gaurav Gupta sir, ये आप सर्च कर सकते हैं। एक ही ग्रुप आपको ऐसा मिलेगा, चालीस पचास हजार बच्चे हैं इसमें, ज्वाइन कर लीजिए और आराम से पढ़ाई करिए, वहां से सारी चीजें आप ले सकते हैं, लिंक वगैरह, है ना। चलिए फिर शुरू करते हैं, ठीक है। आइए, शुरुआत कुछ इस प्रकार से होती है कि आपने केमिस्ट्री में भी पढ़ा होगा, एक वैलेंस बैंड होता है, एक कंडक्शन बैंड होता है। कंडक्टिविटी के लिए क्या जरूरी है पता है? वैलेंस बैंड से इलेक्ट्रॉन निकले और कंडक्शन बैंड में चला जाए। वैलेंस बैंड बैंड से इलेक्ट्रॉन निकले, क्योंकि ये लास्ट फील्ड शेल है आप कह सकते हैं, है ना, या तो पार्शियली या तो कंप्लीटली लास्ट फील्ड शेल है, और ये पहला एम्प्टी शेल होता है। वैलेंस के जस्ट बाद जो एम्प्टी है पूरा वो कंडक्शन बैंड होता है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन अगर यहां से यहां चला गया, कंडक्शन बैंड में चला गया, तभी कंडक्शन पॉसिबल है। इंसुलेटर के केस में आप देखिए ये गैप बहुत बड़ा होता है, एनर्जी गैप बहुत बड़ा होता है। कितना भी आप इसमें एनर्जी डाल दीजिए, इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड तक नहीं पहुंच पाता, नालायक है, नालायक, यहां से इलेक्ट्रॉन वहां पहुंच ही नहीं पाता है। तो अगर इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड पे नहीं पहुंच पाएगा तो इसका मतलब ये कंडक्ट नहीं करेगा, यहां पे कंडक्शन नहीं होगा, इसीलिए बोलते हैं इंसुलेटर है ये, है ना, ये कंडक्शन नहीं कराएगा। कंडक्टर में अगर आप देखेंगे तो ये दोनों ओवरलैप करते हैं रूम टेम्परेचर पे ही, हाँ ओवरलैप करते हैं, कोई गैप ही नहीं होता। आप देख रहे हो बेटा, जीरो गैप है दोनों के बीच में। तो वैलेंस बैंड कंडक्शन बैंड एक ही है मान लो आप, दोनों एक दूसरे से ओवरलैप कर रहे हैं, मतलब ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन कहां तैयार हैं, कंडक्शन बैंड में ऑलरेडी तैयार हैं। ये है टॉपर बच्चा, इसको मोटिवेशन की जरूरत नहीं है, ये खुद से मोटिवेटेड है, है ना। ये कह रहा है मेरे इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी कंडक्शन बैंड में है सर, आप इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई तो करो, मैं दिखाता हूं आपको कंडक्शन करा के। तो बस यहां पे एक पोटेंशियल लगाने की देरी है बेटा, पोटेंशियल लगाओगे ये इलेक्ट्रॉन्स भागेंगे और यहां पे कंडक्शन मिल जाएगा।
फुली मोटिवेटेड बच्चा है ये, वो बैल बच्चा है जिसको आप कितना भी मोटिवेट करिए ये खुद पढ़ाई नहीं करना चाहता है। ये बोलता है मेरा गैप इतना बड़ा है ना कि मैं बैंड गैप वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड तक नहीं जाऊंगा, मैं जाना ही नहीं चाहता हूं। और सबसे प्रैक्टिकल, सबसे प्रैक्टिकल केस जो आपका केस हो सकता है वो है सेमीकंडक्टर। आपका इलेक्ट्रॉन आज कंडक्शन बैंड में भले ही ना हो, आज भले ही ना हो कंडक्शन बैंड में, लेकिन आपका गैप छोटा है, यानी कि आप खुले दिमाग के हैं। आप कहते हैं सर मोटिवेट कर दो, सर आप मेरे को पढ़ा दो, मैं अपना इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड पे लेके जाऊंगा और कंडक्शन करके दिखाऊंगा, सिलेक्शन लेके दिखाऊंगा। 99% जनता यहीं पे होनी चाहिए और उन्हीं का सिलेक्शन होता है, उन्हीं का सिलेक्शन होता है बेटा, है ना। ज्यादातर जनता को यहां पे होना चाहिए, लेकिन रियलिटी क्या है पता है, सिर्फ 10 से 20% जनता यहां पे रहती है बस। ज्यादातर जनता यहां चली जाती है कि हमारा तो गैप बहुत बड़ा है, हम तो नहीं ट्रांसफर करा पाएंगे अपना इलेक्ट्रॉन, हमको तो बहुत डर लग रहा है नीट हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा। आज तो हमारे 300 आ रहे हैं, चलो वीडियो देख लेते हैं 300 से 650 कैसे लाते हैं, लास्ट के एक महीने में कैसे तैयारी करते हैं। अरे बेटा सब कुछ छोड़ो, अपना गैप कम करो, दिमाग का गैप कम करो, सीधा फोकस करो और बोलो कि होगा मेरा सिलेक्शन। सेमीकंडक्टर बन के दिखाओ, भले ही आज तैयारी नहीं है लेकिन तैयारी करो और यहां से इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड में लेके जाओ और सिलेक्शन लेके दिखाओ। जो टॉपर है उसका गैप तो ऑलरेडी जीरो है, वो तो कर ही रहा है ना, वो तो कर ही लेगा ना, तुम भी तो करो। तो ये इंसुलेटर की कैटेगरी में मत गिरना बेटा, सेमीकंडक्टर की कैटेगरी में गिरना, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। तो सर इन इलेक्ट्रॉन्स को वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में ले जाने के लिए क्या करना होता है? नीट में तो मोटिवेशन चाहिए होता है, यहां पे क्या करना होता है? एनर्जी सप्लाई करनी होती है। <clears throat> Energy supply करनी होती है। देखो हीट हो गया या टेम्परेचर हो गया, आपने हीट कर दिया तो टेम्परेचर बढ़ गया है ना, उससे आपने एनर्जी सप्लाई करी और वहां से ये इलेक्ट्रॉन छोड़ के चला जाता है कंडक्शन बैंड में। बच्चों आप लोग मुझे बताओ, जब ये इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड में चला जाएगा, वैलेंस बैंड को छोड़ देगा, तो यहां पे क्या बन जाएगा पता है? ये जो खाली जगह बच गया ना, इलेक्ट्रॉन यहां से तो चला गया, जो खाली जगह बच गई ना बेटा, उसको हम लोग बोलते हैं होल। तो यहां पे क्रिएट हो जाता है एक होल। होल को कहा जाता है कि इसके पास पॉजिटिव चार्ज है, इलेक्ट्रॉन को कहा जाता है इसके पास नेगेटिव चार्ज है। तो बताओ होल कहां पे है? वैलेंस बैंड में क्रिएट हो रहा है कि कंडक्शन बैंड में क्रिएट हो रहा है? वैलेंस बैंड में क्रिएट हो रहा है। वैलेंस बैंड से इलेक्ट्रॉन छोड़ के गया है बेटा, तो यहीं पे होल क्रिएट होता है। तो होल कहां पे क्रिएट होता है, यहां पे लिख लेते हैं, होल क्रिएट होता है वैलेंस बैंड के अंदर। और जो अपना इलेक्ट्रॉन है वो कहां चला जाता है? वो चला जाता है अपना कंडक्शन बैंड के अंदर, कंडक्शन बैंड के ऊपर चला जाता है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। होल की मोबिलिटी ज्यादा होती है, नहीं सॉरी, इलेक्ट्रॉन की मोबिलिटी ज्यादा होती है। इलेक्ट्रॉन हल्का होता है ना, इलेक्ट्रॉन is very हल्का, राइट एवरीवन, तो इसकी मोबिलिटी थोड़ी ज्यादा होती है होल से, ये थोड़ा सा आप याद रखिएगा। Electron is the lightest particle ना, सबसे छोटा, सबसे लाइट, सबसे अजाइल, सबसे आराम से घूम सकता है, मोबिलिटी बढ़िया होती है इसकी, ठीक है। चलिए एनीवेज आगे बढ़ते हैं, फिलहाल मोबिलिटी वाला पॉइंट भी अपना आएगा।
क्या यहां तक सबको क्लियर है? एकदम आराम से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना। चलिए, इंसुलेटर के केस में ये बैंड गैप तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट से ज्यादा होता है, तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट या उससे ज्यादा होता है, ठीक है। सेमीकंडक्टर के गैप केस में आप जानते हैं गैप कितना होता है? सेमीकंडक्टर के केस में बेटा ये गैप जो होता है ये लगभग वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट का होता है, लगभग। अगर आप सिलिकॉन की बात करेंगे, सिलिकॉन मटेरियल की बात करेंगे तो ये 0.7 वोल्ट होता है, वोल्ट। और अगर आप जर्मेनियम की बात करेंगे तो ये वन वोल्ट का हो जाता है, ठीक है, मतलब वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट का हो जाता है। तो ये थोड़ा सा इसका ध्यान में रखना है आपको, है ना। बैंड गैप 0.7 और वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट के आसपास होता है, इसको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा इस वैल्यू को, बाकी काम आएगा आगे ये। चलिए आगे बढ़ते हैं। होल का क्रिएशन समझ गए आप लोग, है ना। चलिए बहुत बढ़िया। अब बेटा टाइप्स ऑफ सेमीकंडक्टर, तीन टाइप के सेमीकंडक्टर हैं, इंट्रिंसिक, एन टाइप और पी टाइप। एक्चुअली देखा जाए ना तो एन टाइप और पी टाइप को मिला के इसको एक्सट्रिंसिक बोला जाता है। तो आप ऐसा भी कह सकते हो कि एक इंट्रिंसिक है और एक एक्सट्रिंसिक है, दो टाइप का है, है ना। इंट्रिंसिक का मतलब होता है बेटा प्योर, एकदम प्योर है ये, इसमें कोई इंप्योरिटी ऐड नहीं करी गई है। इंप्योरिटी अगर ऐड नहीं करी गई है ना तो उसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा दिखाई देता है। ये ऑक्टेट समझते हैं ना आप लोग, सिलिकॉन की वैलेंसी चार होती है, जानते होगे, है ना। तो देखो इसके चार इलेक्ट्रॉन्स one two three four neighbourhood के चार इलेक्ट्रॉन्स के साथ पेयर हो जाते हैं। देखो ये देखो मस्त ऑक्टेट कंप्लीट हो जाता है। काफी स्टेबल स्ट्रक्चर है ये, काफी स्टेबल स्ट्रक्चर है इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर का। हमने सिलिकॉन का केस लिया हुआ है, ठीक है। अब ये इतना स्टेबल है, इतना स्टेबल है कि सारे इलेक्ट्रॉन्स फिक्स्ड हैं अपने जगह में जाके। देख रहे हो, सारे इलेक्ट्रॉन मस्त एकदम फिक्स होके बैठे हुए हैं, मतलब कोवेलेंट बॉन्ड बना के यहाँ ये बैठा हुआ है, यहाँ ये बैठा हुआ है, यहाँ ये बैठा हुआ है, यहाँ ये बैठा हुआ है। बताओ तो कंडक्शन पॉसिबल है अभी इस मोमेंट पे? कंडक्शन पॉसिबल नहीं है इस मोमेंट पे। ये सब के सब इलेक्ट्रॉन्स फिक्स्ड हैं आराम से, वैलेंस बैंड के अंदर फिक्स्ड हैं बेटा, कोवेलेंट बॉन्ड बना के बैठे हुए हैं। हम क्या करेंगे, अपनी दिव्य शक्तियों का इस्तेमाल करके एनर्जी डालेंगे इसके अंदर। हम लोग जैसे ही यहाँ पे एनर्जी डालेंगे ना बेटा, यानी कि हीट करेंगे ना, वैसे ही एक इलेक्ट्रॉन फ्री हो जाएगा। मान लो एक इलेक्ट्रॉन मान लो यहां से निकल जाएगा, यहां पे होल बच गया और वो इलेक्ट्रॉन जो है वो बाहर आ गया। अब ये फ्री इलेक्ट्रॉन बन गया, ठीक है, एनर्जी डालने के बाद। तो इसमें एनर्जी डालनी पड़ती है इलेक्ट्रॉन को फ्री करवाने के लिए, समझ रहे हो। ऐसे सारे इलेक्ट्रॉन फिक्स्ड रहते हैं, सारे इलेक्ट्रॉन कोवेलेंट बॉन्ड बना के बैठे रहते हैं। आप एक्स्ट्रा एनर्जी डालोगे ना तो इलेक्ट्रॉन फ्री होंगे। अब जितनी ज्यादा एनर्जी डालोगे उतने ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स फ्री होंगे। तो सोचो कितनी ज्यादा एनर्जी डालनी पड़ेगी इलेक्ट्रॉन्स को फ्री करने के लिए। इसीलिए कहा जाता है इनकी कंडक्टिविटी इतनी अच्छी नहीं होती है।
इनकी कंडक्टिविटी लेस होती है बेटा। क्यों? क्योंकि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कम होते हैं यहाँ पे, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कम होते हैं, बहुत ज्यादा नहीं होते। एनर्जी डालोगे तब निकलते हैं, अदरवाइज नहीं निकलते हैं, है ना। फ्री इलेक्ट्रॉन की मैं बात कर रहा हूं। अच्छा एक बात बताओ बेटा, अगर मैंने एक इलेक्ट्रॉन फ्री करवाया तो उसके साथ साथ एक होल भी बन रहा है क्या? हाँ, एक इलेक्ट्रॉन निकलेगा, एक होल बनाएगा। तो यहाँ पे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बराबर नंबर ऑफ होल्स भी होते हैं। आपको पता है एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है जो जो मैं बोल रहा हूँ, सारा लिखवा भी दूंगा, टेंशन मत लो, लिखवा रहा हूं ना, यहाँ पे बोर्ड पे लिख रहा हूं ना। कंडक्टिविटी लेस होती है, है ना, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स क्योंकि लेस होते हैं, नंबर ऑफ चार्ज पार्टिकल्स कम होते हैं, इसलिए कंडक्टिविटी लेस होती है। एनर्जी डालोगे तो इलेक्ट्रॉन टूट टूट के निकलता जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन टूटेगा तो एक होल बनेगा, इसीलिए नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बराबर नंबर ऑफ होल होता है, ठीक है। अच्छा, कंडक्टिविटी यानी कि करंट की अगर हम बात करें तो कंडक्ट करंट दोनों की वजह से होता है, current due to electron plus current due to hole. Electron और होल दोनों की वजह से करंट देखा जाता है। करंट का इक्वेशन देखो क्या होता है, ठीक है। Current is given by current due to electron plus current due to hole, ठीक है। अच्छा, करंट का इक्वेशन पढ़े होगे बेटा आप एक लोग, N E A V D पढ़े हो? बिल्कुल पढ़े हैं सर। कहां पे? करंट इलेक्ट्रिसिटी में पढ़े हैं। तो देखो करंट का इक्वेशन क्या बनेगा, करंट ड्यू टू इलेक्ट्रॉन को क्या लिखेंगे आप? Number density of electron. N का मतलब याद है, number of electrons per unit volume, number of charge particles per unit volume होता था, याद है बेटा, करंट इलेक्ट्रिसिटी। तो ये नंबर डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन हो गया एन ई, ठीक है। उसके बाद ई आएगा, एन के बाद ई यानी कि चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन, ए हो गया क्रॉस सेक्शन एरिया, ये हो गया drift velocity of electron VDE, N E A V D, ठीक है। ये इलेक्ट्रॉन के लिए लिखा आपने। होल के लिए भी सेम चीज लिखोगे तो नंबर ऑफ होल्स आ जाएंगे, नंबर डेंसिटी ऑफ होल आ गया है ना, प्लस यहाँ पे मतलब मल्टीप्लाइड बाई, प्लस नहीं, मल्टीप्लाइड बाई यहाँ पे चार्ज ऑफ होल आ जाएगा जो कि सेम है 1.6 10 की पावर माइनस नाइनटीन पॉजिटिव, ठीक है। यहाँ पे आ जाएगा आपका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, यहाँ पे आ जाएगा ड्रिफ्ट वेलोसिटी ऑफ होल। तो ये फॉर्मूला है बेटा। हो सकता है एक क्वेश्चन आ जाए कि ड्रिफ्ट वेलोसिटी दोनों की गिवन है, ई ए दोनों का गिवन है, नंबर डेंसिटी दोनों का मान लो सेम है, बताओ कितना करंट फ्लो होगा। डायरेक्ट फॉर्मूला में डाल के तुम निकाल सकते हो क्या? डायरेक्ट फॉर्मूले में डाल के निकाल सकते हो क्या? यस। कौन सा फॉर्मूला है? N E A V D. अगर इंट्रिंसिक है तो एन ई बराबर एन एच होता है क्या बच्चे? हाँ सर, दोनों बराबर होते हैं ना, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बराबर नंबर ऑफ होल, डेंसिटी दोनों के बराबर होती है। तो सोचो बाहर भी तो ले सकते हो दोनों को, अच्छा, एन ई को बाहर ले लिया, ये ई भी तो बाहर आ जाएगा बेटे, ई भी बाहर आ जाएगा सर। अच्छा, एरिया भी तो बाहर आ जाएगा बेटा, एरिया भी बाहर आ जाएगा सर। तो अंदर क्या बचेगा प्यारे बच्चों, V D E plus V D H. सही बात कर रहा हूं, है ना? नंबर डेंसिटी बराबर है, ठीक है, क्योंकि इंट्रिंसिक है, इंट्रिंसिक है तो नंबर डेंसिटी बराबर है, जितने इलेक्ट्रॉन्स हैं उतने ही होल्स हैं। तो बाहर आ गया ई, बाहर आ गया, चार्ज 1.6 10 पर माइनस नाइनटीन दोनों का चार्ज है। एरिया बाहर आ गया, क्रॉस सेक्शनल एरिया सेम है। अंदर क्या बचा, VDE plus VDH, इसको बोलते हैं करंट। अगला टॉपिक है करंट डेंसिटी। अगला टॉपिक क्या है, करंट डेंसिटी। अच्छा, करंट डेंसिटी क्या होती है पता है आपको? J बराबर I upon area. मतलब अगर आप करंट को एरिया से डिवाइड कर दीजिएगा ना, करंट को किससे डिवाइड कर देंगे, एरिया से, तो करंट डेंसिटी मिल जाएगी। तो देखिए ये करंट लिखा हुआ है, इसको एरिया से डिवाइड कर दीजिए बेटा, तो आपको मिलेगा N E into E into A. A तो गया, ए तो गया भाई, ए से तो डिवाइड कर दिया। यहां पे बचेगा V D E plus V D H. क्या सर ने करंट डेंसिटी का इक्वेशन भी सिखा दिया? तो करंट लिखो, उसको एरिया से डिवाइड कर दो, करंट डेंसिटी बन जाता है। जे लिखते हैं इसको, ठीक है। करंट लिखा, एरिया से डिवाइड किया, करंट डेंसिटी बन गया। लास्ट में बेटा कंडक्टिविटी सिखा देता हूं। कंडक्टिविटी को सिग्मा से डिनोट करते हैं और इसका फॉर्मूला होता है current density upon electric field. याद रखना है, current density divided by what, electric field. तो देखो जब आप कंडक्टिविटी लिखोगे तो करंट डेंसिटी तो ऊपर लिखा हुआ है, ये रहा, इसको इलेक्ट्रिक फील्ड से डिवाइड करना है। तो देखो number density into E, V D E upon electric field plus V D H upon electric field. अब मुझे कौन बच्चा बता सकता है drift velocity upon electric field क्या होती है भाई? Drift velocity upon electric field क्या होती है भाई, कोई बता सकता है क्या? जल्दी से मुझे बताना तो जरा एक बार चैट बॉक्स में देखें भाई किसको किसको आता है। Drift velocity upon electric field क्या होती है भाई? Come on come on come on come on come on, drift velocity upon electric field, mobility. बिल्कुल सही पकड़े हैं, बिल्कुल सही पकड़े हैं, मोबिलिटी होती है। तो mobility of electron plus mobility of hole, done and dusted. ये कंडक्टिविटी का फॉर्मूला। तो देखो कितने मस्त फ्लो में आपको मैंने सिखाया है ना, एक फ्लो है बेटा इसका, मैं आपको फ्लो दोबारा समझा देता हूं, ठीक है, don't worry about it. मैं आपको फ्लो दोबारा से समझा देता हूं। देखो ये तीन जो मैंने घेरा करा है, ये तीनों के तीनों फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है अपने लिए, ठीक है। अब सुनना ध्यान से, करंट लिखना हर बच्चे को आता है, N E A V D, ये नहीं आता तो करंट इलेक्ट्रिसिटी नहीं आता है <laughs> जो कि आता है तुम्हें, है ना। तो ऐसा बोलना गलत है कि तुमको नहीं, नहीं आता है, बिल्कुल आता है तुम्हें, है ना। करंट लिखना हर बच्चे को आता है, N E A V D से आ गया।
NEAVD electron के लिए अलग लिखा, होल के लिए अलग लिखा। उसको एरिया से जब हमने डिवाइड किया तो J बन गया, यानी कि करंट डेंसिटी बन गया बेटा। ये है आपका करंट डेंसिटी, J बन गया, एरिया से डिवाइड कर दिया। जो करंट डेंसिटी का फॉर्मूला आया उसको E से डिवाइड कर दोगे ना तो कंडक्टिविटी बन जाता है। Conductivity is J divided by E, तो यहां से J divided by E करके आपका कंडक्टिविटी आ गया। डन एंड डस्टेड, है ना। तो ये तीनों फॉर्मूले अगर याद हो जाएंगे या याद हो गए हैं तो एक बार जल्दी से दिल बना दीजिए, इंपॉर्टेंट है बेटा, है ना। Come on come on everyone, important है काफी ज्यादा, थोड़ा सा दिल बना दीजिएगा, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, let's move ahead now. Dopant, dopant क्या होता है? आपका इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर कम कंडक्टिविटी देता है, राइट। एनर्जी डालो तब जाके एक इलेक्ट्रॉन फ्री होता है, बिना एनर्जी डाले तो इलेक्ट्रॉन फ्री होता ही नहीं है। तो उसकी परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए डोपिंग कर देते हैं, जो स्पोर्ट्स में अलाउड नहीं है, खेल कूद में आजकल अलाउड नहीं है। खेल कूद में अगर कोई डोपिंग करेगा तो उसका डोपिंग टेस्ट होता है और पता चल जाता है कि कोई इंजेक्शन लगवाया है उसने या कोई दवाई खाई है उसने, तो उसको निकाल देते हैं, ओलंपिक्स से बाहर कर देते हैं। सुना होगा आपने, है ना, कि ये खिलाड़ी था, डोपिंग करी थी, निकाल दिया। लेकिन सेमीकंडक्टर में डोपिंग अलाउड है क्योंकि वो इंसान नहीं है, है ना, तो वहां पे डोपिंग अलाउड है। डोपिंग मतलब किसी इंप्योरिटी को ऐड करना। तो डोपिंग दो टाइप का होता है बेटा, पेंटावेलेंट इंप्योरिटी और ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी। पेंटावेलेंट यानी कि जिसकी वैलेंसी है फाइव, पांच बॉन्ड बनाएगा, है ना, फाइव उसकी वैलेंसी है बेटा। जैसे कि आपका आर्सेनिक हो गया, एंटीमनी हो गया, फास्फोरस हो गया। जैसे कि आर्सेनिक हो गया, एंटीमनी हो गया और फास्फोरस हो गया। तो आइए देखते हैं, अगर एक पेंटावेलेंट इंप्योरिटी को ऐड कर दिया जाए एक सेमीकंडक्टर में तो क्या होगा, ठीक है। देखो बेटा, यहां पे सब प्लस फोर प्लस फोर वाले, देखो plus four silicon, plus four silicon, plus four, मतलब चार valency silicon, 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 सब तरफ सिलिकॉन भरा पड़ा है, ठीक है। बस एक तुम बीच में यहां पे देखो तो प्लस फाइव वाला है, है कि नहीं? प्लस फाइव वाला दिख रहा है ना, प्लस फाइव, देखो बेटा प्लस फाइव लिखा हुआ है कि नहीं? बिल्कुल लिखा हुआ है सर। अब ये प्लस फाइव वाले को ऐसे समझिए आप कि इसके पांच बच्चे हैं बेचारे के, है ना, इसके पांच बच्चे हैं और इसको शादी करवानी है पांचों की, क्योंकि पांच वैलेंसी है तो पांच बच्चे हो गए, पांच की इसकी शादी करवानी है। लेकिन पड़ोसी चार हैं बस, पड़ोसियों से शादी करवाएगा और किससे करवाएगा, यहाँ पे कोई और है नहीं। तो एक एटम यहाँ पे है, एक बच्चे की शादी यहाँ पे हो गई, चलो स्वाहा। एक यहाँ पे है, एक की शादी यहाँ पे हो गई, स्वाहा। एक यहाँ पे है, लो भाई स्वाहा। एक यहाँ पे है, लो भाई स्वाहा। एक बच गया तुम्हारे जैसा बिल्कुल सिंगल। पांच थे ना, चार की तो शादी हो गई ना, वन टू थ्री फोर, चार, चार तो ऑक्टेट कंप्लीट हो गया, है कि नहीं बेटा? चार बॉन्ड तो बन गए कोवेलेंट बॉन्ड। अब पांचवा कहां जाए भाई? तो पांचवा रह जाता है सिंगल। लेकिन ये हमारे लिए बड़ी अच्छी बात है, बताए क्यों?
अब ये इलेक्ट्रॉन फ्री है और उसके लिए हमको कुछ करना नहीं पड़ा है, एनर्जी नहीं डालनी पड़ी है, हीट नहीं करना पड़ा है। पिछली बार तो हीट करते थे तो एक इलेक्ट्रॉन निकलता था, याद है ना, हीट करते थे तो इलेक्ट्रॉन बाहर आता था, एनर्जी डालते थे तो इलेक्ट्रॉन बाहर आता था। यहां तो मैंने एक इंप्योरिटी डाला और एक इलेक्ट्रॉन आ गया। अब ऐसी एक इंप्योरिटी तो डालूंगा नहीं, बेवकूफ थोड़ी हूं कि एक इंप्योरिटी डाल के बैठ जाऊंगा। अच्छे खासे नंबर पे इंप्योरिटीज होते हैं बेटा, तो अच्छे खासे नंबर पे अगर इंप्योरिटीज ऐड करे जाएंगे तो सोचो कितने सारे इलेक्ट्रॉन्स फ्री में मिलेंगे हम लोगों को, फ्री में। बस इंप्योरिटी ऐड किया और इलेक्ट्रॉन मिलता जा रहा है। आलू डालो सोलह निकालो, तो यहां पे क्या है, इंप्योरिटी डालो इलेक्ट्रॉन निकालो। ये सारे इलेक्ट्रॉन्स फ्री हैं रूम टेम्परेचर पे, बस इलेक्ट्रिक फील्ड लगाओ और कंडक्शन कराओ मस्त तरीके से, तो कंडक्टिविटी बेटर मिलेगी कि नहीं मिलेगी बताइए आप लोग? मिलेगी ना बेटर कंडक्टिविटी। हाँ, तो यहां पे क्या क्या लिख सकते हैं हम लोग? ये लिख सकते हैं कि भाई रूम टेम्परेचर पे ही, रूम टेम्परेचर पे ही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स काफी ज्यादा है नंबर ऑफ होल्स से। क्यों ज्यादा है समझे ना, क्यों ज्यादा है समझ गए ना? क्योंकि ये इंप्योरिटी जो है वो एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा लेके आई है, एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा लेके आई है। अब क्योंकि ये एक्स्ट्रा लेके आई है, डोनेट करना चाहती है, बोल रही है कोई इसको गोद ले लो भाई, इसकी शादी करवा लो भाई, कोई रख लो भाई इसको अपने पास, तो इसको डोनर इंप्योरिटी भी बोलते हैं बेटा। इसको कौन सी इंप्योरिटी बोलते हैं हम लोग? डोनर इंप्योरिटी बोलते हैं, क्योंकि ये एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन लेके आया है, ये डोनेट कर देता है, तो डोनर इंप्योरिटी भी बोलते हैं इसको। यहां पे number of electrons greater than number of holes हो जाता है, ठीक है ना। बाकी करंट का फॉर्मूला बिल्कुल वैसा ही है जैसा आपने पढ़ा है, करंट डेंसिटी का फॉर्मूला भी बिल्कुल वैसा है, बस एन कॉमन नहीं आएगा, समझ रहे हो? एन को बस बाहर मत लेके आओ, बाकी सब सेम है जैसा आपने पढ़ा है। अब मैं आपको पढ़ाता हूं अगली impurity, that is trivalent impurity. Trivalent में कितनी वैलेंसी होंगी बेटा? अगर पेंटावैलेंट में पांच वैलेंसी थी तो ट्राईवैलेंट में कितनी वैलेंसी होंगी? तीन वैलेंसी होंगी। ट्राईवैलेंट का एग्जांपल है इंडियम, बोरॉन, एल्यूमिनियम। बैगन, आलू, गाजर इन थैला, वो जो तुम्हारा शॉर्ट ट्रिक होता है ना, बस वही वाला, ठीक है। तो इंडियम, बोरॉन एंड एल्यूमिनियम, ये एग्जांपल्स है बेटा इसके ट्राईवैलेंट के, तीन वैलेंसी रहती है इसकी। अब सोचो इसके सिर्फ तीन बच्चे हैं, ठीक है ना। यहां पे क्या होगा, यहां पे क्या होगा, <clears throat> तीन बच्चे हैं तो एक की शादी यहां करवा दी इसने स्वाहा, ठीक है, एक की शादी यहां करवा दी स्वाहा, एक की शादी यहां करवा दी स्वाहा। यहां का जो आपका पड़ोसी है वो मुंह देखता रह गया कि अरे भाई तुमने तीन पड़ोसियों से शादी करवा ली अपने तीन बच्चों की, मेरे बच्चे से कौन शादी कराएगा? तो ये कहता है अरे हमारे पास तो तीन ही थे, हम कैसे शादी कराएंगे? तो ये प्रेशर डालता है, नहीं कराओ शादी, ऐसे कैसे शादी कराओ, हमको नहीं पता भाई, शादी कराओ, हमारा बच्चा तब से वेट कर रहा था कि इन तुम्हारे बच्चे से शादी होगी, तुमने तीन करवा दी और हमारा बच्चा खाली बैठ गया। तो ये परेशान कर रहा है इसको कि यार एक और बच्चा होना चाहिए था तुम्हारा, एक और वैलेंसी होनी चाहिए थी तुम्हारी। और ये इंडियम बोल रहा है कहां से एक और वैलेंसी होगी, तीन ही है मेरे, तीन थे, तीन अनमोल रतन थे, तीनों की शादी करवा दी मैंने, एक तो खाली पड़ा हुआ है।
तो ये सब सुनते हुए ना एक पड़ोसी को अच्छा नहीं लगता है दूसरे पड़ोसी को। वो क्या करता है, वो बोलता है ऐसा करो भाई साहब, मेरा एक इलेक्ट्रॉन तुम रख लो और उसकी शादी यहाँ करवा लो। ये बहुत परेशान कर रहा है ना तुमको, ये तुमको तुम्हारा जीना हराम कर देगा। तुम एक काम करो, मैं अपना एक इलेक्ट्रॉन तुमको देता हूं, ठीक है। तो अपना उसका एक इलेक्ट्रॉन ये ले लेता है, उसका एक इलेक्ट्रॉन ये ले लेता है, इससे एक इलेक्ट्रॉन इसने ले लिया। इसके पास क्या बचा बेटा? अगर इसने अपना इलेक्ट्रॉन दे दिया तो इसके पास क्या बचा? इसके पास होल बच गया। इसके पास क्या बच गया? होल बच गया। यहां का ऑक्टेट तो कंप्लीट हो गया, चलो इसकी शादी भी कंप्लीट हो गई, बट एक एक्स्ट्रा होल मिल गया हमें रूम टेम्परेचर पे। देख रहे हो, एक एक्स्ट्रा होल मिल गया हमें रूम टेम्परेचर पे। इसने प्रेशर बनाया कि नहीं शादी तो करवानी पड़ेगी, ऐसे कैसे नहीं करवाओगे। ये थोड़ा दबंग टाइप का था, बोलता शादी तो करवानी पड़ेगी, लेके आओ कहीं से भी इलेक्ट्रॉन लेके आओ। तो ये थोड़ा सा शांत टाइप स्वभाव टाइप का था ये वाला एटम। ये बोलता है कि ले लो मेरे से एक, मेरे पास भी चार है, मेरे से ले लो एक, है ना। तो एक इलेक्ट्रॉन यहां से उछल के इसमें आ गया। अब इसने इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट किया है, देख रहे हैं आप, किसी और से इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट किया है, मांगा है कि दे दो, शादी करवाऊंगा, दे दो मुझे इलेक्ट्रॉन, मुझे दे दो। इसीलिए बेटा इसको एक्सेप्टर इंप्योरिटी बोलते हैं। कैसा इंप्योरिटी बोलते हैं इसको? एक्सेप्टर इंप्योरिटी। ट्राइवेलेंट को एक्सेप्टर इंप्योरिटी बोलते हैं। इसमें नंबर ऑफ होल्स ज्यादा रहते हैं नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन से, वो आप देख सकते हो, क्योंकि रूम टेम्परेचर पे ही होल क्रिएट हो गया ना, रूम टेम्परेचर पे देख रहे हो ना, होल क्रिएट हो गया, तो नंबर ऑफ होल्स ज्यादा होते हैं। एक चीज और बताऊं अब मैं आपको, होल्स को पॉजिटिव माना गया है ना, होल्स को पॉजिटिव माना गया है ना, पॉजिटिव ज्यादा है ना यहां पे, तो इसको पी टाइप सेमीकंडक्टर बोला गया, इसको पी टाइप सेमीकंडक्टर बोला गया। और पिछले वाले में याद है क्या हुआ था, इलेक्ट्रॉन ज्यादा थे पेंटावेलेंट में, इलेक्ट्रॉन ज्यादा थे, इलेक्ट्रॉन का नेगेटिव चार्ज होता है, तो इसको बोला गया एन टाइप सेमीकंडक्टर। ठीक है, बढ़िया थ्योरी पढ़ा दी है मैंने बेटा एकदम आपको, क्या क्या होता है, कैसे कैसे होता है, एकदम मैकेनिज्म के साथ समझा दिया है, शादी का एग्जाम्पल देके समझा दिया है। एक बार रिवाइज करोगे सब सब याद हो जाएगा, ठीक है ना, बिल्कुल भी टेंशन वेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बस इतना है कि भाई रूम टेम्परेचर पे एन टाइप में ज्यादा इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं और पी टाइप में ज्यादा होल्स पाए जाते हैं। एन टाइप जो होता है उसमें पेंटावेलेंट इंप्योरिटी होती है, एन टाइप में पेंटावेलेंट इंप्योरिटी होती है, पेंटावेलेंट, और पी टाइप में ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी होती है, है ना। तो ये सब चीजें आपको एक दो बार पढ़ते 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 याद हो जाएंगी, ठीक है। क्या बेसिक्स ऑफ सेमीकंडक्टर अपना क्लियर है बेटा, किसमें क्या इंप्योरिटी, किसमें कैसे क्या है ना, सब डन है ना। चलिए बहुत बढ़िया, अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है।
अच्छा, एक टेबल मैं दे रहा हूं आपको, ठीक है ना। टेबल कुछ नहीं है, सिंपल सी बात है। जैसे कि इंट्रिंसिक है तो इंट्रिंसिक में आप जानते हैं ना कि दोनों का कॉन्सेंट्रेशन बराबर होगा। देखो दोनों का जो कॉन्सेंट्रेशन होगा बेटा वो बराबर होगा। देख लो एक बार, मैं लिखा लिखा दिखा देता हूं, है ना। टेबल आपके लिए, मेरे लिए नहीं है, आप पढ़ेंगे उसको, ठीक है। दोनों का कॉन्सेंट्रेशन बराबर होगा, देख लीजिए मैं जूम कर दूं, ये देखिए बेटा दोनों का कॉन्सेंट्रेशन बराबर होगा, एन ई बराबर एन एच। एन ई बराबर एन एच जो है उसी को इंट्रिंसिक कैरियर कॉन्सेंट्रेशन भी कहते हैं, एन आई। एन आई क्या है बेटा? इंट्रिंसिक कैरियर मतलब चार्ज कैरियर कॉन्सेंट्रेशन, ठीक है। इंट्रिंसिक कैरियर कॉन्सेंट्रेशन कहते हैं किस चीज को? एन ई बराबर एन एच। मान लो इंट्रिंसिक में, इंट्रिंसिक में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की वैल्यू है एट इंटू टेन की पावर फाइव, ठीक है। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इतना है इंट्रिंसिक में, तो बताओ तो नंबर ऑफ होल्स कितना होगा? सेम होगा सर, सेम होगा। और इसी को हम एनआई भी बोलते हैं, इंट्रिंसिक कैरियर कॉन्सेंट्रेशन इसी को बोलते हैं एनआई। एनआई मतलब किसी का भी एक का कॉन्सेंट्रेशन ले लो आप, इलेक्ट्रॉन का ले लो चाहे होल का ले लो, उसी को बोल दो intrinsic carrier concentration, that is NI, ठीक है ना। अच्छा, अब यहां पे देख लो बेटा, एन टाइप में कौन ज्यादा है तो इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, ठीक है। पी टाइप में कौन ज्यादा है तो होल ज्यादा है। अब ये आपके लिए है, एक बार इसको आप पढ़ लीजिएगा, that's it, है ना। अच्छा, एंटायरली न्यूट्रल होते हैं क्योंकि चार्जेस तो वहीं पे है ना, चार्जेस हमने बाहर से तो नहीं डाला है ना, चार्जेस तो वहीं के आदान प्रदान चल रहा है, ठीक है। तो ये एंटायरली न्यूट्रल होता है, चाहे एन टाइप हो चाहे पी टाइप हो। न्यूट्रल कब नहीं होता? जब चार्जेस का आदान प्रदान हो जाता, चार्जेस को निकाल लिया जाता उसमें से, या फिर चार्जेस को उसके अंदर डाल दिया जाता। एक्स्ट्रा हमने कुछ नहीं किया है, ठीक है ना, वो अंदर का ही है जो भी चल रहा है, उसी का मैकेनिज्म चल रहा है। तो सब के सब एंटायरली न्यूट्रल रहते हैं, सब के सब एंटायरली न्यूट्रल रहते हैं। अब जैसे कोई कंडक्टर उठा लो आप, उसमें आप करंट फ्लो करा लो, लेकिन रहता तो न्यूट्रल ही है ना, है ना। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बराबर नंबर ऑफ प्रोटॉन्स रहते हैं, तो उस हिसाब से ये एंटायरली न्यूट्रल ही रहता है, इलेक्ट्रॉन बराबर प्रोटॉन रहता है। होल तो जस्ट एक कंसेप्ट है बेटा, hole is just a concept, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे टेबल फॉर्म में आपका रिवीजन हो चुका है, अब आगे बढ़ने की बारी आ चुकी है, ठीक है। Let's move ahead now. ये भी मैंने पढ़ा दिया क्या आपको? ये भी पढ़ा दिया ना, करंट डेंसिटी का फॉर्मूला है ना, उसके बाद आपका इसका फॉर्मूला, कंडक्टिविटी का फॉर्मूला, डन एंड डस्टेड है, ठीक है। चलिए लेट्स मूव अहेड now. देखो अब ये वाला टॉपिक पढ़ो, है ना, सिंपल सिंपल से छोटे छोटे से टॉपिक्स हैं, सारे टॉपिक्स को अपन को खत्म करते जाना है। एक लॉ है mass action law, mass action law जो कहता है Ne into N H बराबर Ni का स्क्वायर। Ni क्या है याद आया? Ni क्या है याद आया? Intrinsic carrier concentration. एक क्वेश्चन कराता हूं, समझ में आएगा आपको, ठीक है। एक क्वेश्चन कराता हूं, देखो मान लो एक इंट्रिंसिक, इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर है, ठीक है। इंट्रिंसिक है तो इसमें जितने इलेक्ट्रॉन्स हैं उतने ही होल्स भी हैं, है ना बेटा, जितने इलेक्ट्रॉन्स हैं उतने ही होल्स भी हैं। मैं कहता हूं नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बराबर थ्री इंटू टेन की पावर एट है, तो बेटा नंबर ऑफ होल्स भी कितना हो जाएगा, थ्री इंटू टेन की पावर एट हो जाएगा, है ना। तो एन आई कितना हो जाएगा, वही थ्री इंटू टेन की पावर एट हो जाएगा। तो मास एक्शन लॉ कहता है कि N E into N H बराबर एन आई स्क्वायर, सही तो कह रहा है। इन दोनों को तुम मल्टीप्लाई करके देखोगे और एन आई स्क्वायर करोगे, एक ही बात है, है ना। मल्टीप्लाई करोगे तो भी थ्री थ्री जा नाइन, टेन की पावर सिक्सटीन, और इसका स्क्वायर करोगे तो भी थ्री थ्री जा नाइन, टेन की पावर सिक्सटीन। तो सर इसका फायदा क्या है? फायदा देखो क्या है, इससे क्या निकलेगा देखो। अब बोलता है कि इसमें डोपिंग कर दी गई, ठीक है, इसमें थोड़ी डोपिंग कर दी गई, इसको हमने थोड़ा सा डोपिंग कर दिया इसका, ओके बेटा। डोपिंग करने के बाद देखा गया कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हो गए 1.5 पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर सिक्सटीन, या फिर 10 ले लो, 16 ले लो, आप जितना भी ले लो, चलो है ना, 10 ले लो, चलो 12 ले लो, चलो 12, इतने सारे इलेक्ट्रॉन्स आ गए। अब आपसे पूछ रहा है बताओ नए नंबर ऑफ होल्स कितने होंगे, नए नंबर ऑफ होल्स कितने होंगे। पता है कैसे सॉल्व होगा? मैं बताता हूं कैसे सॉल्व होगा। ये गिवन डेटा है, ये गिवन डेटा है, है ना, ये भी एक गिवन डेटा है, एनी, नया एनी, ये हमें निकालना है। इसको आप एनी डैश लिख लीजिए, इसको आप एनएच डैश लिख लीजिए। क्या मैं कह सकता हूं बेटा कि Ne dash into N H dash बराबर एन आई का square according to mass action law, mass action law है ना, है ना, है ना, है ना, है ना, यस। बस और क्या, एन ई एन एच बराबर एन आई स्क्वायर। एन ई की वैल्यू हो गई 1.5 पॉइंट फाइव इंटू टेन की power twelve multiplied by N H dash, नए होल्स कितने हैं, बराबर एन आई स्क्वायर। एन आई कितना है, ये रहा थ्री इंटू टेन की पावर एट, उसका स्क्वायर करोगे थ्री थ्री जा नाइन इंटू टेन की पावर एट का स्क्वायर हो जाएगा सिक्सटीन, है ना बेटा। थ्री थ्री जा नाइन हो गया, इसका स्क्वायर करोगे ना, थ्री थ्री जा नाइन हो गया, और टेन की पावर एट का स्क्वायर कितना हो गया, टेन की पावर सिक्सटीन हो गया। तो देखो नंबर ऑफ होल्स कितने मिलेंगे आपको नए वाले, वो मिलेंगे nine upon one point five into ten की पावर सिक्सटीन अपॉन टेन की पावर ट्वेल्व, ठीक है। तो यहां पे आ जाएगा छह, यहां पे आ जाएगा टेन की पावर फोर। सबका आंसर आया इतना? हाँ देखो सूरज कुर्रे का आ गया, आ गया बेटा सूरज कुर्रे का आंसर, बहुत बढ़िया। इम्तियाज का आ गया, सुस्मित दास गुप्ता का आ गया, वीरेंद्र का आ गया, बहुत बढ़िया, जयेश का आ गया, आदर्श शुक्ला का आ गया, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, है ना, डन एंड डस्टेड बेटा।
कोई बोल रहा है सर 64 होगा ना, अरे यार मैं 10 की पावर 8 का 8 थोड़ी कर रहा हूं कि 64 हो जाएगा, मैं 10 की पावर 8 का स्क्वायर कर रहा हूं ना, स्क्वायर ही तो कर रहा हूं ना बेटा, स्क्वायर ही तो कर रहा हूं ना प्यारे बच्चे, तो 8 दूनी 16 ही तो होगा। ये कौन सा तेजस्वी डाउट पूछ लिया तुमने एकदम से? हम्म, ठीक है, डन। तो ऐसे आप निकाल सकते हैं कि नए होल्स कितने हैं, एक न्यूमेरिकल बन गया ये, ठीक है, न्यूमेरिकल डन एंड डस्टेड हो चुका है। चलिए बेटा चलिए, अब हम लोग बढ़ते हैं आगे। अच्छा, अब पीएन जंक्शन डायोड वगैरह पढ़ना है, उससे पहले थोड़ा क्वेश्चन हो जाए, क्या कहते हो, है ना, थोड़ा क्वेश्चन हो जाए। क्वेश्चन पढ़ो तो बेटा 2021 का क्वेश्चन पढ़ो तो ये वाला, electron concentration in N type है ना, is the same as hole concentration in a P type. देखो भाई, एक एन टाइप है, एक पी टाइप है, एक में इलेक्ट्रॉन कॉन्सेंट्रेशन, एक में होल कॉन्सेंट्रेशन, दोनों बराबर हैं, ठीक है। दो अलग-अलग सेमीकंडक्टर की बात चल रही है, जबकि दोनों का इलेक्ट्रॉन कॉन्सेंट्रेशन होल कॉन्सेंट्रेशन बराबर है। अगर एक एक्सटर्नल फील्ड लगा दिया गया दोनों में, तो compare the currents in them, दोनों में आप कंपेयर करिए करंट को कि किसमें करंट ज्यादा आएगा, है ना, किसके अंदर करंट ज्यादा आएगा। तो current in N type, P type, किसमें ज्यादा होगा, क्या होगा, मैं बताऊं इसका आंसर आप एक बार मुझे बताइए चैट बॉक्स में, फिर मैं बताता हूं आपको आंसर इसका क्या होगा। सारे बच्चे यहां पे डी लिख रहे हैं, है ना, सारे बच्चे यहां पे डी लिख रहे हैं, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, very nice to know that. देखो यार, सिंपल सी बात है, जो अपना एन टाइप है ना, इसमें मेजॉरिटी में कौन है पता है? इसमें मेजॉरिटी में है इलेक्ट्रॉन। तो अगर मैं इसका मेजॉरिटी करंट निकालूंगा ना, तो मैं लिखूंगा number of electrons into E into A into V D of electron, है ना, ड्रिफ्ट वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन। जबकि जो पी टाइप है, पी टाइप वाला दूसरा वाला है, उसमें कौन मेजॉरिटी में है बेटा? उसमें मेजॉरिटी में है होल्स, है ना, उसमें होल्स मेजॉरिटी में है। तो उसका कंडीशन या फिर उसका फॉर्मूला क्या बनेगा? नंबर ऑफ होल्स, पी नहीं एच लिख लो, into charge into A into V D of holes, ठीक है। अब होता क्या है मैं आपको बताऊं, दोनों में बोल रहा है कि एन एच एन ई बराबर है, ऐसा बोला है, देखा था आपने क्वेश्चन में कि दोनों का कॉन्सेंट्रेशन बराबर है, दोनों का ई बराबर हो गया क्योंकि चार्ज बराबर है, सेम सेमीकंडक्टर है तो एरिया भी बराबर हो गया, तो यार करंट भी बराबर हो जाएगा क्या? नहीं, ये जो ड्रिफ्ट वेलोसिटी है ना, ये ड्रिफ्ट वेलोसिटी इलेक्ट्रॉन में थोड़ी ज्यादा रहेगी क्योंकि इलेक्ट्रॉन हल्का है। मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि मोबिलिटी of electron is greater than mobility of hole. बात समझ में आ रही है? और मोबिलिटी का फॉर्मूला क्या होता है? मोबिलिटी होती है drift velocity upon electric field. तो अगर पर यूनिट इलेक्ट्रिक फील्ड देखा जाए, उसने बोला ना सेम इलेक्ट्रिक फील्ड लगाया गया है, पर यूनिट इलेक्ट्रिक फील्ड देखा जाए तो ये ज्यादा वैल्यू आएगी इलेक्ट्रॉन के केस में, इसीलिए इलेक्ट्रॉन के केस में आपकी वेलोसिटी ज्यादा आएगी, और अगर वेलोसिटी ज्यादा आएगी तो करंट भी ज्यादा आएगा। मजा आया तो दिल बनाओ, मजा आया तो जल्दी से दिल बनाओ बेटा। तो मोबिलिटी ज्यादा है या फिर ड्रिफ्ट वेलोसिटी कह लो आप, वो भी ज्यादा है, and that is why current भी ज्यादा रहेगा एन टाइप में, है ना। तो current in N type is more than current in P type. हो गया, डन एंड डस्टेड, ठीक है। अच्छा, आपको पता है कि जीनर डायोड को हम लोग आ, चलो छोड़ो, जीनर डायोड अभी नहीं करते, आगे करेंगे, पढ़ के करेंगे ना। अगला क्वेश्चन जीनर डायोड पे है, पढ़ा देता हूं फिर कराऊंगा, ठीक है। अब देखो फोर्थ, फोर्थ क्वेश्चन एक बार देखो बेटा, इसका आंसर दो आप लोग मुझे। फोर्थ क्वेश्चन में बोल रहा है, 2019 में आया था, और फोर्थ क्वेश्चन बोल रहा है which of the following statements is true, ठीक है। और मैं क्वेश्चन देख लेता हूं कराने लायक कौन कौन सा है अपने पास। फोर्थ क्वेश्चन देखो तो बेटा, इसका आंसर दो तो मुझे आप। Which of the following statements is true, है ना, पढ़ो। इलेक्ट्रॉन्स आर मेजॉरिटी कैरियर्स बोल रहा है, and trivalent atoms, atoms are dopant. P type, P type की बात चल रही है, पी टाइप। क्या बेकार सा क्वेश्चन है ना। <laughs> थ्योरेटिकल है, देखो 2019 में आया है भाई। पी टाइप में इलेक्ट्रॉन मेजॉरिटी नहीं होता है, पहली बात तो ये। पी टाइप में होल मेजॉरिटी होता है, और पी टाइप में आपको याद होगा तो ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी ऐड करते थे हम लोग, जिसमें तीन, तीन you know, अ, उसकी वैलेंसी होती थी, है ना। तो पी टाइप में ट्राइवेलेंट, तो आंसर क्या है, holes are the majority carriers and trivalent atoms are the dopants. B is the correct answer, है ना। इसीलिए मैं कह रहा था आपको कि थ्योरी बहुत जरूरी है, सेमीकंडक्टर में थ्योरी भी बहुत जरूरी है। बाकी जहां भी न्यूमेरिकल हो सकता है मैं न्यूमेरिकल करवा ही रहा हूं, है ना। चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं, आइए लेट्स मूव अहेड नाउ। अब अगला टॉपिक है पीएन जंक्शन डायोड, ठीक है। PN junction diode, PN junction diode क्या होता है? हम लोग क्या करते हैं ना, एक कोई सेमीकंडक्टर लेते हैं बड़ा सा, ये देखिए एक सेमीकंडक्टर लेते हैं कोई बड़ा सा, इसका आधा हिस्सा पी बना देते हैं, ठीक है बेटा, इसका आधा हिस्सा हम लोग पी बना देते हैं, पी टाइप, इसका आधा हिस्सा बना देते हैं एन टाइप। कैसे बनाते होंगे? डोपिंग करके, है ना। तो इधर ट्राइवेलेंट ऐड कर देते हैं, इधर पेंटावेलेंट ऐड कर देते हैं। जब हम लोग ऐसा करेंगे बच्चे तो देखो पी टाइप में ज्यादा होल्स रह जाएंगे, ये देखो होल्स का साइन बना रहा हूं मैं, दीज आर होल्स, यहां पे ज्यादा होल्स आ जाएंगे और एन टाइप जो है बेटा उधर ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे। तो देखो इलेक्ट्रॉन का साइन ये हो गया, ठीक है ना। तो ये पीएन जंक्शन है।
तो P में ज्यादा होल्स हैं, आप जानते ही हैं, होता ही है ऐसा, और N में ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है। होता क्या है, जैसे ही आप दोनों को बनाते हैं, जैसे एक तरफ होल्स होते हैं एक तरफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, अब दोनों में तो अपोजिट चार्ज है, है ना। It's like boys hostel and girls hostel, दोनों एक दूसरे की तरफ भागते हैं बेटा। नए नए कॉलेज में एंट्री करे हैं, यही सुने थे कि भाई स्कूल में बहुत बंदिशें होती हैं, बात बात नहीं करने दिया जाता है लड़का लड़की को, क्या पता कॉलेज में शायद बात बात करने देते होंगे। तो सिर्फ बात बात करने के लिए दोनों एक दूसरे की तरफ भागे, गर्ल्स हॉस्टल बॉयज हॉस्टल ऐसे। लेकिन बीच में क्या हुआ, बीच में रिकॉम्बाइन रिकॉम्बिनेशन हो गया, चार्जेस का रिकॉम्बिनेशन हो गया। रिकॉम्बिनेशन का मतलब क्या हो गया बेटा, प्लस और माइनस मिलकर रिकम्बाइन हो गए। तो रिकॉम्बिनेशन तब होता है जब होल और इलेक्ट्रॉन मिल जाते हैं वापस से। हुआ क्या था, इलेक्ट्रॉन टूटा था कोवेलेंट बॉन्ड से, तो होल क्रिएट हुआ था। रिकम्बाइन का मतलब इलेक्ट्रॉन दोबारा से होल में चला गया, तो वहां पे रिकॉम्बिनेशन हो गया। रिकॉम्बिनेशन से ना यहां पे एक लेयर बन जाती है जिसको हम लोग बोलते हैं बेटा डिप्लीशन लेयर। कौन सा लेयर बोलते हैं बच्चे? Depletion layer. Depletion layer पे चार्ज नहीं पाया जाता है। यहां पे रिकम्बाइन कर गए और अब मतलब चार्ज की कमी महसूस होती है यहां पे, ठीक है, वॉइड ऑफ चार्ज बोलते हैं। यहां पे चार्ज की कमी हो जाती है, ये डिप्लीशन लेयर बन गया, ठीक है। यहां पे चार्ज नहीं है, दोनों रिकम्बाइन कर गए हैं, लेकिन फिर भी कुछ इलेक्ट्रॉन्स इधर जंप कर जाते हैं। यहां पे कुछ इलेक्ट्रॉन्स मिलेंगे आपको थोड़े बहुत, ठीक है। मैं इसको यहां पे ऐसे बना देता हूं, कुछ इलेक्ट्रॉन्स यहां पे आ जाते हैं माइनस, और कुछ होल्स यहां पे आ जाते हैं प्लस। बीच में क्या बन जाता है बेटा, डिप्लीशन लेयर। मैं यहां पे लिख देता हूं, this is called depletion layer, ठीक है। अब देखना है डिप्लीशन लेयर क्या करेगा, बहुत इंटरेस्टिंग है, मजा आएगा। देखो डिप्लीशन लेयर के इस साइड पॉजिटिव है ना, दिख रहा है ना आप सभी को, पॉजिटिव है, और इस साइड नेगेटिव है, क्योंकि कुछ इलेक्ट्रॉन्स यहां से इधर आ गए थे तो नेगेटिव बन गया, कुछ होल्स इधर से इधर चले गए थे तो पॉजिटिव बन गया। तो यहां पे प्लस है, यहां पे माइनस है। प्लस से लेके माइनस की तरफ एक इलेक्ट्रिक फील्ड बन जाती है या फिर एक पोटेंशियल डिफरेंस बन जाता है। देख रहे हो आप, इधर प्लस है तो इधर बड़ा पोटेंशियल, इधर माइनस है तो इधर छोटा पोटेंशियल, तो एक पोटेंशियल डिफरेंस आ जाता है। आप देखोगे तो पोटेंशियल डिफरेंस किधर इलेक्ट्रिक फील्ड लगाएगा, सोचो तो, यहां पे प्लस है, यहां पे माइनस है, इलेक्ट्रिक फील्ड किधर लगाएगा, इस तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड लगाएगा। इसको बोलते हैं बैरियर पोटेंशियल। इसको बोलते हैं बेटा बैरियर पोटेंशियल। क्यों? क्योंकि ये गार्ड का काम करता है, दो हॉस्टल के बीच का गार्ड है ये। इसका काम है होल्स को उनके हॉस्टल में रोक के रखना, इलेक्ट्रॉन्स को उनके हॉस्टल में रोक के रखना। अभी देखो कैसे काम करेगा ये। ये प्लस से माइनस इलेक्ट्रिक फील्ड लगा रहा है, आप देख रहे हैं, है ना। इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन देखिए बेटा, लेफ्ट की तरफ आ रही है, प्लस से माइनस लेफ्ट की तरफ आ रही है। तो होल्स तो पॉजिटिव है, उसी डायरेक्शन में फोर्स भी लगेगा, हाँ, तो इनको रोक दिया गया।
होल्स को बोल रहे हैं, होल्स तुम उधर ही रहना, इधर मत आना, तुम इधर ही रहना, इधर मत आना। इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसा बोल रहा है, ये वाला इलेक्ट्रिक फील्ड, बैरियर पोटेंशियल का इलेक्ट्रिक फील्ड बोल रहा है, उधर ही रहना। अच्छा, इलेक्ट्रॉन को बुला रहे हैं क्या, देखते हैं क्या होता है। इलेक्ट्रिक फील्ड लेफ्ट की तरफ है, इलेक्ट्रॉन नेगेटिव चार्ज होता है तो फोर्स लगेगा राइट की तरफ। अरे बेटा यही तो होता है ना, फोर्स will be opposite, तो इलेक्ट्रॉन्स को भी उधर लेके गए। जालिम जमाने ने इलेक्ट्रॉन और होल को मिलने से मना कर दिया, बीच में लगा दिया डिप्लीशन लेयर या फिर बैरियर पोटेंशियल बोलते हैं इसको। तो डिप्लीशन लेयर एक रेजिस्टेंस की तरह काम करता है। This is this is acting as a resistance, है ना, ये रेजिस्टेंस है बेटा करंट के लिए। अभी यहां पे कोई करंट फ्लो नहीं होगा, बताओ क्यों? करंट इसलिए फ्लो नहीं होगा क्योंकि होल्स को उनकी दिशा में रोक दिया गया है अपनी तरफ, इलेक्ट्रॉन्स को उनकी तरफ रोक दिया गया है, आने नहीं दे रहे। जब तक ये दोनों क्रॉस नहीं करेंगे डिप्लीशन लेयर को तब तक करंट नहीं आएगा, और अभी तक तो क्रॉस नहीं कर पा रहे हैं। बताओ क्लियर हुआ? पोटेंशियल बैरियर क्लियर हुआ बेटा? डायग्राम क्लियर हो गया? एक बार अच्छे से डायग्राम का स्क्रीनशॉट ले लो चाहो तो, है ना। तो मैं रिपीट कर देता हूं, इधर पी टाइप है, होल्स हैं, इधर एन टाइप है, इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा हैं, बीच में डिप्लीशन लेयर बन चुका है, यानी कि वॉइड ऑफ चार्ज है ना, वहां पे चार्ज नहीं पाया जाता है। लेकिन फिर भी कुछ इलेक्ट्रॉन्स ढीठ होते हैं जो यहां पहुंच जाते हैं, कुछ होल्स ढीठ होते हैं जो यहां पहुंच जाते हैं। तो यहां पे प्लस आ गया, यहां पे माइनस आ गया, प्लस इस तरफ और माइनस इस तरफ, तो एक इलेक्ट्रिक फील्ड बन जाती है। इलेक्ट्रिक फील्ड होल्स को अपनी तरफ रखने की कोशिश करती है और इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ रखने की कोशिश करती है। ये हॉस्टल का गार्ड है जो किसी को एक दूसरे की तरफ जाने नहीं देता है। This is called PN junction, this is called PN junction, ठीक है। इसका एक सिंबल भी होता है बेटा, इसका सिंबल होता है ऐसा, ये पी साइड बता रहा है, ये एन साइड बता रहा है, मतलब हर बार ये डब्बा वाला डायग्राम थोड़ा ना बनाते रहोगे ये वाला, है ना। Every time you can not draw this diagram, right. तो हमेशा हम नहीं बनाएंगे, तो हमेशा हम ऐसा बना देंगे, पीएन जंक्शन को ये रिप्रेजेंट करता है। ओके, अच्छा और देखिए, अब बच्चों को ये बात बड़ी बुरी लग गई है ना कि हम तो कॉलेज में आए थे ये सोच के कि कम से कम बात बात तो करने दिया जाएगा, कम से कम मिल तो सकते हैं, डांस वांस कर सकते हैं साथ में, है ना, सोसाइटीज़ बना सकते हैं जहाँ पे डांस वांस हो, ये सब हो, एक्टिविटीज़ हो, स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ हो साथ में, तो क्यों नहीं जाने दिया जा रहा है हमें। तो तुम लोग चले गए प्रोफेसर के पास, प्रोफेसर था मेरे जैसा, है ना। तो उसने बोला कि अरे ऐसे कैसे तुमको कोई रोक रहा है, चलो मैं तुम्हारी मदद करता हूं। इस मदद करने वाले प्रोफेसर का नाम है बेटा फॉरवर्ड बायसिंग। क्या नाम है इसका? Forward biasing. अब मैं आपको यहां पे पढ़ाता हूं नेक्स्ट स्लाइड में फॉरवर्ड बायसिंग यहां पे। तो तुम गए एक प्रोफेसर के पास कि हमें गार्ड ना आगे नहीं जाने दे रहा है, हमें रोक के रख रहा है, आप कुछ करो, हमारी मदद करो, है ना। प्रोफेसर साहब बोले कि ऐसे कैसे रोक लेगा, एक काम करते हैं, एक बैटरी लगा देते हैं ऐसे जिसका हायर पोटेंशियल इधर है, लोअर पोटेंशियल इधर है।
ये बैटरी प्रोफेसर साहब आए और गुस्से में लगा दी, लगा दी ये बैटरी लाके, ठीक है। इस बैटरी का पॉजिटिव इधर था, नेगेटिव इधर था। आप देखो ये बैटरी उस बैटरी के एकदम ऑपोजिट है। ये फिक्शनल बैटरी है, फिक्शियस बैटरी है, ये असल में नहीं होती है। ये हम बस बताने के लिए बता रहे हैं कि भाई यहां से यहां का पॉजिटिव नेगेटिव एक पोटेंशियल डिफरेंस था, तो ये फिक्शियस है, है ना, काल्पनिक है वो बैटरी ऊपर वाली। लेकिन ये नीचे वाली रियल बैटरी है जो देखो डायरेक्शन ऐसे से ऐसे है, प्लस से माइनस इधर है। अगर प्लस से माइनस इधर है तो इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड देखो बेटा इधर आ जाएगी, राइट की तरफ आ जाएगी क्या? हाँ, राइट की तरफ तो आ जाएगी सर। और जैसे ही इलेक्ट्रिक फील्ड राइट की तरफ आएगी, सोचो सोचो होल पे किधर फोर्स लगेगा? राइट की तरफ। होल पे किधर फोर्स लगेगा बेटा? राइट की तरफ, क्योंकि राइट की तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड है। और इलेक्ट्रॉन पे किधर लगेगा? लेफ्ट की तरफ, उल्टा लेफ्ट की तरफ, लेफ्ट की तरफ। तो तालियों से स्वागत करिए प्रोफेसर साहब का, इन्होंने कंडक्शन करवा दिया, ये आए और इन्होंने कंडक्शन करवा दिया। देखो उल्टा डायरेक्शन में फोर्स लगा दिया। तो हमारी जो फॉरवर्ड बायसिंग की बैटरी है, it opposes, it opposes V barrier, barrier potential को अपोज करता है ये, ठीक है। एक और खास बात बताता हूं, डिप्लीशन लेयर यहां पे पतला हो जाता है। डिप्लीशन लेयर, डिप्लीशन लेयर, एक सेकेंड ना, depletion layer will be thin in this case, thin हो जाता है डिप्लीशन लेयर। रेजिस्टेंस की वैल्यू कम हो जाती है, रेजिस्टेंस जो है वो लेस हो जाता है, करंट के पाथ का रेजिस्टेंस कम हो जाता है। और बल्कि अगर आइडियल फॉरवर्ड बायसिंग हो ना बेटा, तो आइडियल फॉरवर्ड बायसिंग में तो रेजिस्टेंस टेंडिंग टू बल्कि जीरो भी हो जाता है, इतना बढ़िया है फॉरवर्ड बायसिंग, ठीक है। तो फॉरवर्ड बायसिंग का पोटेंशियल मान लो यहां पे वी है, ओके। तो फॉरवर्ड बायसिंग का पोटेंशियल मान लो यहां पे वी है। Thank you बोल दो प्रोफेसर साहब को, है ना, मिलने दिया, है ना, एक्सचेंज करवा दिया, बढ़िया है, सही है, सही चल रहा है एकदम, बहुत बढ़िया। तो ऑपोजेस द बैरियर पोटेंशियल देख लीजिए आप, डिप्लीशन लेयर का थिकनेस डिक्रीज हो जाता है, थिन बन जाता है डिप्लीशन लेयर यहाँ पे, रेजिस्टेंस जो है वो लेस हो जाता है, मतलब रेजिस्टेंस की वैल्यू कम हो जाती है। और आइडियल अगर हुआ फॉरवर्ड बायसिंग तो रेजिस्टेंस की वैल्यू बल्कि जीरो भी हो जाती है, ठीक है। तो this is the characteristic of forward biasing. अच्छा, और कुछ आपको बताते हैं इसके बारे में इंटरेस्टिंग, ठीक है। देखो, अच्छा मान लो बेटा अगर हमने यहां पे एक ग्राफ बनाया, ठीक है ना, एक हमने यहां पे ग्राफ बनाया, इधर हम बना रहे हैं बेटा पोटेंशियल, इधर हम बना रहे हैं बेटे करंट, ठीक है, पोटेंशियल इधर बना रहे हैं, इधर बना रहे हैं अपन करंट। सोचो जो पोटेंशियल तुम लगा रहे हो अगर इसकी वैल्यू उससे कम हो गई, सोच रहे हो, अगर इसकी वैल्यू इससे कम हो गई तो क्या होगा? जैसे कि मान लो अगर सिलिकॉन है ना, तो यहाँ पे ये बैरियर पोटेंशियल करीब करीब 0.7 वोल्ट का होता है। 0.7 वोल्ट का करीब करीब बैरियर पोटेंशियल होता है बेटा सिलिकॉन के लिए। कितना होता है? 0.7 वोल्ट का बैरियर पोटेंशियल होता है लगभग। मान लो बैटरी जो तुम लेके आए हो उस ससुरे का पोटेंशियल है 0.3 वोल्ट। बताओ तो ये कुछ कर पाएगा? <laughs> कुछ भी कर पाएगा ये? कुछ नहीं कर पाएगा। ये ज्यादा मजबूत है, 0.7 वोल्ट का बैटरी है यहाँ पे। भाई इससे लड़ना है ना, इसके तो ऑपोजिट में काम करना है ना, तो कम से कम इससे ज्यादा तो लेके आओ। ये तो कांड हो जाएगा यहाँ पे। यहाँ तो पता चला गार्ड की ज्यादा चलती है कॉलेज में, प्रोफेसर साहब की कम चल रही है, हो ही नहीं पा रहा कुछ इनसे, है। तो ये जो बैटरी हमारी वाली है ना, इसका पोटेंशियल बेटा इससे ज्यादा होगा ना तभी कंडक्शन होगा, नहीं तो नहीं होगा। तो इसीलिए ग्राफ में आप देखोगे तो शुरू में मान लो अप्लाइड पोटेंशियल आप कम रखे हो तो करंट फ्लो नहीं करने देगा वो, कम है अभी आपका पोटेंशियल, अभी आपका पोटेंशियल कम है तो करंट फ्लो नहीं हो रहा, करंट फ्लो नहीं हो रहा, करंट फ्लो नहीं हो रहा। हाँ, जैसे ही आप अपना पोटेंशियल उससे ज्यादा कर लेंगे, किससे, 0.7 यानी कि बैरियर पोटेंशियल से ज्यादा कर लेंगे, वैसे ही अचानक से करंट ऊपर बढ़ जाता है। आप देख रहे हो शुरू में यहां से यहां तक करंट पूरा जीरो है बेटे शुरू में। क्यों जीरो है? क्योंकि आपका लगाया गया पोटेंशियल कम है, कमजोर पड़ रहा है। देख रहे हो 0.3 है, 0.7 से कम पड़ रहा है, आपके द्वारा लगाया गया पोटेंशियल कम पड़ रहा है, तो कैसे करंट फ्लो होगा? नहीं होगा। हाँ, आपने अपना पोटेंशियल अगर बढ़ा दिया तो जाके फिर करंट फ्लो हो जाएगा, राइट। इसको बोलते हैं बेटा नी वोल्टेज, क्योंकि ये थोड़ा घुटने की तरह दिखाई देता है, नी वोल्टेज बोलते हैं इसको, ठीक है। इसका नाम है नी वोल्टेज। तो नी वोल्टेज की वैल्यू सिलिकॉन के लिए लगभग 0.7 होती है, ठीक है ना, 0.7 वोल्ट के आसपास होता है नी वोल्टेज की वैल्यू, ओके, याद रखिएगा, लगभग लगभग है ये सिलिकॉन के लिए। डन, डन एंड डस्टेड। ये था characteristic graph of forward biasing, okay. चलिए अब आगे बढ़ते हैं, नया टॉपिक है रिवर्स बायसिंग, ठीक है। आइए, नया टॉपिक है बेटा रिवर्स बायसिंग। रिवर्स बायसिंग में क्या हुआ ना, तुम गए प्रोफेसर साहब के पास, दूसरे प्रोफेसर थे वो, मैं नहीं था, कोई और थे, उनके पास गए तुम, उनका, उनके सामने अपना दुखड़ा तुमने सुनाया कि ऐसा ऐसा है, ऐसा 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 हमारे साथ हो रहा है। तो कुछ प्रोफेसर्स होते हैं कि बच्चों का मजा लेते हैं, वो बोले अच्छा तुम्हारे साथ ऐसा हो रहा है, चलो मैं तुम्हारी मदद करता हूं, आओ आओ तुम्हारी मदद करता हूं, आओ। तुम उन पे ट्रस्ट किए, उनको ले आए अपने पास, पता ये चला कि इन्होंने पोटेंशियल जो लगाया ना वो बिल्कुल वैसा ही लगा दिया जैसा रिवर्स, मतलब जैसा ऊपर लगा हुआ था, रिवर्स बायसिंग। इसीलिए बोलते हैं सब पे ट्रस्ट नहीं कर सकते आप, है ना, सोच समझ के ट्रस्ट करिए।
गड़बड़ हो गई, तुमने बुलाया हेल्प के लिए, उल्टा हो गया। हेल्प क्या होगी, जो यहां पे माइनस प्लस था वैसा ही पोटेंशियल लेके आ गए ये प्रोफेसर साहब भी। पता चला गार्ड के साथ बहुत अच्छी बनती है इनकी, शाम को दोनों रोज रात में डिनर करते हैं साथ में, समझ रहे हो। फंस गए तुम कि हमने ये किसको बुला लिया भाई, गलत प्रोफेसर हाथ लग गया, इससे अच्छा तो गौरव सर को बुला लेते, बढ़िया हेल्प कर देते, अभी निकल जाते यहाँ से, गलत इंसान को बुला लिया। अब क्या होगा, तो अब ये भी इलेक्ट्रिक फील्ड इधर ही लगा रहे हैं, बल्कि दोनों मिलके अब इलेक्ट्रिक फील्ड लगा रहे हैं, दोनों के दोनों मिलके इलेक्ट्रिक फील्ड लगा रहे हैं उल्टी दिशा में। अब तो और नहीं ट्रांसफर हो पा रहा, अब तो और नहीं ट्रांसफर हो पा रहा, कुछ भी नहीं हो पा रहा बेटा। तो रिवर्स बायसिंग में, रिवर्स बायसिंग में it supports, it supports barrier potential, V barrier को सपोर्ट करता है बेटा। बताओ डिप्लीशन लेयर का क्या होगा, डिप्लीशन लेयर थिक हो जाता है, थिक हो जाता है और मोटा हो जाता है डिप्लीशन लेयर, और मोटा हो जाता है बेटा। रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या हो जाएगी, मोर हो जाएगी, रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा। अरे बाप रे, अगर आइडियल है तो कितना रेजिस्टेंस लेंगे सर, तो आइडियल है तो इंफिनिटी रेजिस्टेंस लेना पड़ जाएगा। बाप रे, बड़ी दिक्कत हो गई, बड़ी दिक्कत हो गई। थिक डिप्लीशन लेयर मिल गया, रेजिस्टेंस भी बढ़ गया, आइडियल में रेजिस्टेंस की वैल्यू इनफाइनाइट भी हो गई, और ये सपोर्ट करने लग गया बैरियर पोटेंशियल को, ठीक है। लेकिन एक कहावत है मैरी कॉम मूवी का कि किसी को इतना भी मत डराओ कि डर ही खत्म हो जाए। अब देखना कहानी में ट्विस्ट, सुनना ध्यान से ना, कहानी में ट्विस्ट क्या है ध्यान से सुनना। अगर इसको थोड़ा जूम करके देखें, जरा जूम जूम, तो देखो इलेक्ट्रिक फील्ड लेफ्ट की तरफ लगी है, राइट, लेफ्ट की तरफ, तो होल्स पे जो फोर्स लग रहा है वो भी लेफ्ट की तरफ लग रहा है, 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 मतलब होल को आने नहीं दिया जा रहा है। और इलेक्ट्रॉन पे उल्टा लगेगा ना फोर्स, इलेक्ट्रॉन is negative, तो इलेक्ट्रॉन पे इधर लग रहा है, राइट की तरफ लग रहा है, राइट की तरफ लग रहा है, राइट की तरफ लग रहा है। तो एकदम हाहाकार मचा हुआ है, मतलब एकदम, है ना, हालत खराब करी हुई है चार्जेस की बच्चों की, ट्रांसफर ही नहीं होने दे रहे, दोनों को दोनों तरफ सेपरेट करके रखा हुआ है बिल्कुल, दोनों ने मिलके, ये वाला पोटेंशियल प्रोफेसर साहब वाला और वो गार्ड वाला, सब मिलके हालत खराब करके रखे हैं बेटा एकदम। किसी को इतना भी मत डराओ कि डर ही खत्म हो जाए। इसका मतलब क्या है, देखो ये लोग भूल गए कि यहां पे माइनॉरिटी चार्ज भी होता है। ये बढ़ाते गए अपना इलेक्ट्रिक फील्ड, पोटेंशियल बढ़ाए जा रहे हैं, पोटेंशियल बढ़ाए जा रहे हैं, पोटेंशियल बढ़ाए जा रहे हैं। अचानक से क्या हुआ, अब देखो यहां पे मेजॉरिटी में तो होल है, बट माइनॉरिटी में तो इलेक्ट्रॉन है ना, माइनॉरिटी में तो इलेक्ट्रॉन है कि नहीं है बेटा बताओ तो, ये माइनॉरिटी इलेक्ट्रॉन्स है, these are minority electrons.
और यहाँ पे देखो माइनॉरिटी में होल है, माइनॉरिटी में होल है, क्योंकि होते तो दोनों ही है ना, एन टाइप में भी दोनों होते हैं, पी टाइप में भी दोनों होते हैं, वो तो बस ज्यादा और कम की बात थी, है ना। क्या हुआ, जैसे ही इन्होंने इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ाया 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 बढ़ाया, माइनॉरिटीज ने कहा अब हम आने ही वाले हैं, बस और बढ़ाओ तुम, और अपना अत्याचार बढ़ाओ और अपने पापों का घड़ा भरो। अभी बस माइनॉरिटीज का हो गया, दिमाग फिर गया माइनॉरिटीज का, देखो क्या होगा। इलेक्ट्रिक फील्ड लेफ्ट की तरफ है तो माइनॉरिटी इलेक्ट्रॉन्स पे फोर्स लगेगा राइट की तरफ। हाँ, जाने की पूरी पूरी तैयारी है बेटा, बस ये वेट कर रहे हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़े और अपन निकले यहां से, क्योंकि है माइनॉरिटी ना, थोड़े कम है ना, तो अभी इनकी चलती नहीं थी। इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ा दोगे इनकी भी चलने लग जाएगी। राइट की तरफ भागने को बिल्कुल तैयार हैं ये। और यहां देखो माइनॉरिटी में होल्स हैं, होल्स, इलेक्ट्रिक फील्ड लेफ्ट की तरफ है, लेफ्ट की तरफ, तो होल्स पे फोर्स भी लगेगा लेफ्ट की तरफ, same direction same direction same direction same direction. अरे भाई साहब तैयारी पूरी है जीत की, अब अब देखना क्या होगा। जैसे इन लोगों ने पोटेंशियल बढ़ाया बढ़ाया बढ़ाया, अत्याचार करते गए करते गए करते गए करते गए, मेजॉरिटी की तो हालत खराब हो रखी है, क्योंकि मेजॉरिटी पे तो उधर ही फोर्स लग रहा है ना, उसको रोकने वाला फोर्स, लेकिन माइनॉरिटी पे तो उल्टा फोर्स लगेगा वहीं पे, जहां पे होल पे लेफ्ट की तरफ लग रहा है वहीं के माइनॉरिटी इलेक्ट्रॉन पे राइट की तरफ लग रहा है, क्योंकि चार्ज ऑपोजिट है। बढ़ाते गए बढ़ाते गए बढ़ाते गए, अचानक से माइनॉरिटीज के पास इतनी एनर्जी आ गई ना बेटा, इतनी एनर्जी आ गई ना कि वो भागे बहुत जोर से, बहुत तेजी से भागे, जैसे वो मधुमक्खी का झुंड भागता है, देखा आपने, बीस जो होते हैं ना उनका झुंड, उसको बोलते हैं swarm, S W A R M, है ना, स्वॉर्म। तो स्वॉर्म यानी कि झुंड उनका भागा, एक एवलांच की तरह। जैसे एवलांच क्या होता है, पहाड़ में से जैसे बर्फ नीचे गिरती है एक साथ, वैसे एक एवलांच की तरह भागे ये सारे के सारे माइनॉरिटीज, और इतनी तेजी से भागे कि रास्ते में आने वाले कोवेलेंट बॉन्ड्स को तोड़ने लग गए। रास्ते में कोवेलेंट बॉन्ड आ रहा है उसको तोड़ दिया, नए इलेक्ट्रॉन फ्री करा रहे हैं, इधर तोड़ रहे हैं उधर तोड़ रहे हैं, पूरा हाहाकार मचा के रखा हुआ है एकदम अंदर, ठीक है, ये सब मटेरियल के अंदर चल रहा है बेटा। माइनॉरिटीज को एनर्जी मिल चुकी है, बहुत ज्यादा वोल्टेज बढ़ा दिया इन लोगों ने, भाग रहे हैं बहुत तेजी से भाग रहे हैं, बहुत तेजी से भाग रहे हैं, इधर कोवेलेंट बॉन्ड आया उसको तोड़ दिया, उधर कोवेलेंट बॉन्ड आया उसको तोड़ दिया। इससे नए नए चार्जेस और क्रिएट होने लग जाते हैं और नए इलेक्ट्रॉन्स फ्री होने लग जाते हैं, और अचानक से कंडक्शन शुरू हो जाता है, लेकिन उल्टी दिशा में। उल्टी दिशा में क्यों? क्योंकि देख रहे हो ना डायरेक्शन एकदम ऑपोजिट है, मेजॉरिटी का इधर था तो माइनॉरिटी का देख लो बेटा ऑपोजिट है, ऑपोजिट डायरेक्शन में करंट आना शुरू हो जाता है, और ये वोल्टेज भी ऑपोजिट डायरेक्शन में लगाया गया था।
तो अचानक से इतना स्वाम आ जाता है, झुंड आ जाता है, बाढ़ सी आ जाती है माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स की, कि नए नए चार्ज पार्टिकल्स को ये लोग फ्री करवाने लग जाते हैं। अब देखो वी और आई का ग्राफ कैसा बनता है। पहले तो एकदम नील बटा सन्नाटा था। देखो मैं लेफ्ट साइड में बना रहा हूं थर्ड क्वाड्रेंट में। थर्ड क्वाड्रेंट में क्यों बना रहा हूं? क्योंकि वोल्टेज भी नेगेटिव है, उल्टा लगाया है, फॉरवर्ड बायस से कंपेयर करोगे तो वोल्टेज उल्टा है और करंट भी उल्टा है बेटा, करंट भी ऑपोजिट डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है अगर आप फॉरवर्ड बायस से कंपेयर करेंगे तो। अगर फॉरवर्ड बायस का ग्राफ यहां पे बनाया गया था ना, ये वाला, तो रिवर्स बायस यहां पे बनाया जाता है थर्ड क्वाड्रेंट में, क्योंकि वोल्टेज भी ऑपोजिट है और करंट भी ऑपोजिट है। अब देखो रिवर्स बायस में क्या हुआ, शुरू में तो एकदम जीरो, सब कुछ zero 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 zero. किसी को इतना भी मत डराओ कि डर ही खत्म हो जाए। करते गए करते गए करते गए, इतना पोटेंशियल बढ़ा दिया, अचानक से माइनॉरिटीज एक्टिवेट हुए, अचानक से करंट बढ़ गया, अचानक से करंट बढ़ता है, एकदम स्टीप राइज इन करंट देखने को मिल जाता है। यह है आपका रिवर्स बायसिंग में ब्रेकडाउन, इसको बोलते हैं बेटा ब्रेकडाउन। ब्रेकडाउन हो गया, ब्रेकडाउन हो गया, सेमीकंडक्टर के अंदर ब्रेकडाउन हो गया, माइनॉरिटीज एक्टिवेट हो गए। ये फॉरवर्ड बायसिंग का है, ये ब्रेकडाउन वोल्टेज कहलाता है, V breakdown, breakdown voltage कहलाता है बेटा। तो ब्रेकडाउन कुछ नहीं है, ब्रेकडाउन का मतलब है जो ये अचानक से माइनॉरिटी चार्जेस एक्टिवेट हो गए और भागने लगे इधर उधर, वही ब्रेकडाउन वोल्टेज है, ठीक है। अच्छा ब्रेकडाउन भी ना, अच्छा इतना समझ गए ना, कुछ लिखना है तो लिख लो फटाफट से बेटा। ये सब लिख लिया, सपोर्ट्स, बैरियर पोटेंशियल, ये सब लिख लिया, डिप्लीशन लेयर थिक हो जाता है, रेजिस्टेंस ज्यादा हो जाता है, आइडियल के केस में इनफाइनाइट हो जाता है, सब लिख लिया ना। कहीं से भी क्वेश्चन आ सकता है, रियली बता रहा हूं, कहीं से भी एक छोटा सा पॉइंट उठा के पूछ सकते हैं। मैं बहुत प्यार से, बहुत आराम से एक एक चीज कवर करते हुए पढ़ा रहा हूं, इसीलिए ताकि कहीं से भी क्वेश्चन आए हमारे बच्चे कर जाएं, ठीक है ना। हाँ, तो ब्रेकडाउन हो गया माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स की वजह से। अच्छा, ब्रेकडाउन भी दो टाइप का होता है। एक ब्रेकडाउन होता है बेटा जीनर ब्रेकडाउन, एक ब्रेकडाउन होता है बेटा एवलांच ब्रेकडाउन। मैं आपको बताता हूं फर्क क्या है, ठीक है। मैंने आपको अभी एक मैकेनिज्म समझाया था, याद आया कुछ, कि एक झुंड की तरह भागते हैं माइनॉरिटी चार्ज कैरियर, झुंड की तरह, झुंड की तरह भागते हैं और बीच में जो भी कोवेलेंट बॉन्ड आता है उसको तोड़ते जाते हैं, तोड़ते जाते हैं, तोड़ते जाते हैं, झुंड में भाग रहे हैं, तोड़ रहे हैं, उसके बाद वहां से इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे हैं, इसको एवेलांच बोलते हैं। एवेलांच आपने कभी अगर नहीं देखा है तो डिस्कवरी चैनल पे कभी सर्च करिए यूट्यूब में जाके, एवेलांच, आइस का एवेलांच, स्नो का एवेलांच। पहाड़ के ऊपर स्नो है ना, वो ऐसे नीचे गिरती है, रास्ते में जो भी आता है ना बेटा, सब कुछ तोड़ते ताड़ते निकल जाती है, सब कुछ तोड़ते ताड़ते निकल जाती है, उसको बोलते हैं एवेलांच।
जेनर में क्या होता है, जेनर में ये अपना पोटेंशियल इतना बढ़ा देते हैं, इतना बढ़ा देते हैं, इतना बढ़ा देते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड इतनी हाई हो जाती है ना कि कोवेलेंट बॉन्ड को खुद पकड़ के तोड़ देती है। मैं सारा नोट्स में दे दूंगा, टेंशन मत लो, लेकिन पहले समझो। जीनर में झुंड की जरूरत नहीं पड़ती, माइनॉरिटी चार्जेस के झुंड की जरूरत नहीं पड़ती। जीनर में इतना हाई पोटेंशियल हो जाता है कि कोवेलेंट बॉन्ड में से इलेक्ट्रॉन उखड़ के बाहर आ जाता है। डायरेक्ट डायरेक्ट सौदा हो रहा है यहां पे। एवलांच में क्या हो रहा है, टकरा रहे हैं, टकरा के कोवेलेंट बॉन्ड को तोड़ रहे हैं। टकरा रहे हैं कौन, माइनॉरिटीज बहुत तेजी से जा रहे हैं, उससे टकरा रहे हैं, कोवेलेंट बॉन्ड को तोड़ रहे हैं। जीनर में क्या हो रहा है, सीधा इलेक्ट्रिक फील्ड खींच के निकाल लेती है इलेक्ट्रॉन को कि चल इलेक्ट्रॉन चल, मेरे पास बहुत एनर्जी है इलेक्ट्रॉन, आजा आजा आजा, खड़ से खींच लिया, इलेक्ट्रॉन बाहर आ गया, फ्री हो गया और अचानक से कंडक्शन मिल गया। तो ये डिफरेंस है बेटा जेनर में और एवलांच में, बाकी दोनों को ब्रेकडाउन ही कहते हैं। अब देखो डिफरेंस देख लो दोनों का, ठीक है। जीनर एक बार पढ़ लो आप, आपके लिए है ये। Where covalent bonds of depletion layer itself break due to high electric field of very high reverse bias. यही सर ने समझाया क्या जीनर में अपने आप टूटने लग जाते हैं। जीनर में यही सर ने समझाया क्या बेटा अपने आप टूटने लग जाते हैं। नोट्स भी दे रहा हूं ताकि आप रिवाइज कर पाओ बाद में, इतना कुछ पढ़ा रहा हूं तो नोट्स भी तो होना चाहिए ना आपके पास कुछ। तो जीनर में अपने आप टूट जाते हैं। एवलांच में क्या होता है, here covalent bonds of depletion layer are broken by collision of minorities. Minorities आ गए, टकराए, टकरा के तोड़ दिया। यही पढ़ाया था, जो पढ़ाया था वही यहां पे लिखा हुआ है, ठीक है ना। तो एक बार थोड़ा सा इसको पढ़ लेना बस आप लोग बाद में, ठीक है, एक बार बस इसको आप पढ़ लेना। अब मैं आपको पढ़ाता हूं Zener as a voltage regulator या फिर वोल्टेज स्टेबलाइजर, ठीक है, वोल्टेज रेगुलेटर या फिर वोल्टेज रेगुले-, स्टेबलाइजर पढ़ाता हूं मैं। डन। अच्छा, इसमें ना मटेरियल खराब हो जाता है हमेशा के लिए, क्योंकि सोचो ना सारे माइनॉरिटीज का झुंड निकला, खराब हो जाता है मटेरियल। इसमें खराब नहीं होता है, ठीक है ना। इसका यूज करते हैं एज अ वोल्टेज रेगुलेटर। आ जाओ वोल्टेज रेगुलेटर पढ़ाता हूं, ये मिल जाएगा नोट्स में, है ना, बाद में पढ़ लीजिएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आइए, ये एनसीईआरटी में डायग्राम गिवन है, यही डायग्राम मैंने पढ़ाया ना आपको बेटा। ये फॉरवर्ड बायस का ऊपर जाता हुआ, ठीक है, ये देख लो लगभग पॉइंट सिक्स, पॉइंट सेवन के आसपास रहता है ये वाला, ठीक है। और ये रिवर्स बायस का रहेगा ऐसे, रिवर्स बायस का ऐसे रहेगा एकदम अचानक से, ठीक है ना। रिवर्स बायस में देखो कितने ज्यादा वैल्यू दिखा रखी है वोल्टेज की, देख रहे हो 80 वोल्ट के आसपास दिखा रखा है रिवर्स बायस में, 80-90 वोल्ट दिखा रखा है, जबकि फॉरवर्ड बायस में जहां से करंट फ्लो हो गया वो पॉइंट सिक्स, पॉइंट सेवन दिखा रखा है। पॉइंट सेवन होता है एक्चुअली, है ना, this is actually point seven volt in case of silicon. तो आपसे पूछेगा फॉरवर्ड बायस में मिनिमम वोल्टेज क्या है जहां पे करंट फ्लो होने लग जाता है, पॉइंट सेवन सिलिकॉन के लिए।
और आपसे पूछेगा रिवर्स बायस में वोल्टेज क्या है जहां पे ब्रेकडाउन हो जाता है, 90 वोल्ट के आसपास आ रहा है, 90 वोल्ट, देख रहे हो आप कितना ज्यादा वोल्टेज है, 90 वोल्ट के आसपास में होता है। चलो बेटा एक बार दिल बनाओ, अगर सारी बातें आपको क्लियर हैं एक बार दिल बना दीजिए। नोट्स आपको आज तुरंत दे दूंगा, आज मैं डिले नहीं करूंगा। कल मैं भूल गया था यार, टू बी ऑनेस्ट, ग्रेविटेशन वाला नोट्स मैंने आज सुबह दिया आपको, बट आज का नोट्स आपको क्लास के तुरंत बाद मिल जाएगा क्योंकि बहुत कुछ है उसमें से रिवाइज करने के लिए, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, आइए नेक्स्ट टॉपिक है जीनर एज वोल्टेज रेगुलेटर। अच्छा पहले ये बताओ, क्या जीनर डायोड रिवर्स बायसिंग में होता है? हाँ, तभी तो ब्रेकडाउन हो रहा है ना। <laughs> जीनर हमेशा किसमें लगा होता है बेटा, किसमें लगा होता है जल्दी बताओ? रिवर्स बायसिंग में। इसका जो सिंबल है ना जीनर का, वो कुछ ऐसा सा है, ठीक है। जीनर के सिंबल में ये दो लाइनें ऐसे डाल देते हैं आप, ये एक लाइन इधर, ये एक लाइन इधर, ये जीनर डायोड है, ठीक है। हमेशा रिवर्स बायसिंग में काम करता है, रिवर्स बायसिंग में काम करता है ये। हाई वोल्टेज पे, हाई वोल्टेज पे करंट कंडक्ट कराने लग जाता है। बहुत हाई वोल्टेज अगर आप इसमें फ्लो कराओ तो ये कंडक्ट कराने लग जाता है। ग्राफ व्राफ आपने देख लिया है, ठीक है ना। तो हाई वोल्टेज रिवर्स बायसिंग में ये काम करता है। अब देखो कैसे काम करता है, देखो तो बेटा मान लो यहां पे कुछ आपका इनपुट आता है, ठीक है, यहां पे आपका कुछ इनपुट आता है। वोल्टेज रेगुलेटर का काम क्या है? मान लो घर में तुम्हारे एसी या फ्रिज लगा हुआ है, है ना, अचानक से मान लो ढेर सारा वोल्टेज आ गया, अचानक से बहुत बड़ा वोल्टेज आ गया, तो वोल्टेज रेगुलेटर का काम है उस हाई वोल्टेज से बचाना। बहुत ज्यादा जो वोल्टेज आया ना, उस हाई वोल्टेज से आपके रेफ्रिजरेटर को, एसी को, टीवी को, जो भी आपने लगा रखा है उसको बचाना उसका काम है। तो देखो ये वोल्टेज रेगुलेटर का काम कैसे कंप्लीट करता है, ठीक है। यहां पे लगा होता है बेटा एक लोड रेजिस्टेंस, ड्रॉपिंग रेजिस्टेंस बोलते हैं इसको, ड्रॉपिंग रेजिस्टेंस। इसका काम है पोटेंशियल को ड्रॉप करवाना। यहां पे लगा होता है अपना जीनर डायोड, ठीक है, यहां पे लगा होता है अपना जीनर डायोड, ये है अपना जीनर डायोड बेटा, ठीक है, ये है अपना जीनर डायोड। पी कनेक्टेड है इसका नेगेटिव से, एन कनेक्टेड है इसका पॉजिटिव से, है ना। आपने देखा है ना अभी फॉरवर्ड और रिवर्स का क्या होता है। फॉरवर्ड और रिवर्स अभी एक बार फिर से अपन बता देंगे आपको, बट यस पी कनेक्टेड है नेगेटिव से और एन कनेक्टेड है हायर से, उसको फॉरवर्ड रिवर्स बायस बोलते हैं। तो ये रिवर्स बायसिंग में आ गया।
उसके बाद यहां पे लगा होता है अपना लोड रेजिस्टेंस, यानी कि टीवी, फ्रिज, रेफ्रिजरेटर जो भी है, है ना, ये अपना लोड रेजिस्टेंस लगा हुआ है। डायग्राम पहले क्लियर करो तो बेटा क्या क्या तीन कंपोनेंट्स लगे हुए हैं, फिर मैं समझाऊंगा काम कैसे करता है, है ना। पहले आप देख लो डायग्राम एक बार, है ना। ड्रॉपिंग रेजिस्टेंस है यहाँ पे, ये अपना जीनर डायोड हो गया यहाँ पे, और यहाँ पे हो गया अपना लोड रेजिस्टेंस, ये तीन चीजें हो गई, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब देखिए मैं आपको बताता हूं क्या होता है। मान लीजिए अचानक से बहुत ज्यादा पोटेंशियल आ गया, अचानक से बेटा बहुत ज्यादा पोटेंशियल आ गया, तो मान लो यहां से अचानक से वेरी हाई पोटेंशियल आ गया, हाई वोल्टेज आ गया अचानक से, ठीक है, तो क्या होगा? हाई वोल्टेज आएगा तो जीनर बोलेगा कि भाई बहुत ज्यादा वोल्टेज आ चुका है, मेरे अंदर ढेर सारा करंट फ्लो करा दो, ब्रेकडाउन करा दो। होता है ना ब्रेकडाउन, हाई वोल्टेज में ब्रेकडाउन, अचानक से करंट तेज हो जाना चाहिए। तो बोलता है मेरे अंदर बहुत सारा करंट फ्लो करा दो। अगर इसके अंदर बहुत सारा करंट फ्लो होगा तो यहीं से तो होके जाएगा वो करंट, ड्रॉपिंग रेजिस्टर से ही तो होके जाएगा वो करंट। तो ड्रॉपिंग रेजिस्टर पे पोटेंशियल ड्रॉप की वैल्यू आ जाएगी I into are, और जीनर ने बोला है बहुत ज्यादा करंट फ्लो कराओ, बहुत ज्यादा करंट। तो बेटा अगर इसके अंदर बहुत ज्यादा करंट फ्लो होता है तो बहुत ज्यादा पोटेंशियल ड्रॉप हो जाएगा क्या? पोटेंशियल ड्रॉप हो जाएगा बहुत ज्यादा। तो मान लो जो हाई वोल्टेज आया था वो कुछ 500 वोल्ट आ गया था, 500 वोल्ट आ गया था, ठीक है। यहां पे मान लो 300 वोल्ट ड्रॉप हो गया, यहीं पे मान लो 300 वोल्ट हमने ड्रॉप करा लिया, तो बचा कितना 500 में से 200, 200 जाएगा आपके लोड पे और लोड रहेगा आपका सेफ। समझ में आ रही है बात? तो यहां पे ड्रॉप को बढ़ाने के लिए ही ये करंट को बढ़ाता है, ताकि अगर मैं करंट बढ़ा दूंगा ना तो यहां पे ड्रॉप ज्यादा हो जाएगा। ज्यादा मतलब 300 का ड्रॉप हो गया यहीं पे, 500 आया था, 500 में तो उड़ जाता आपका टीवी फ्रिज जो भी है, 220 तो मैक्सिमम ले सकते हैं ना, 500 में तो भाई हालत ही खराब हो जाती, आग लग जाती, सीधा आग लग गई, आग लग गई, आग लग गई हो जाता। तो यहीं पे पहले ड्रॉप करा दिया उसने, ड्रॉपिंग रजिस्टर में ड्रॉप करा दिया उसने, 300 वोल्ट को ड्रॉप करवा दिया, बचा कितना? सिर्फ 200 वोल्ट, 200 वोल्ट लोड तक पहुंचा और लोड अपना सेफ बचा हुआ है। अब ये कैसे ज्यादा ड्रॉप हुआ वो समझ में आया? ज्यादा ड्रॉप के लिए ज्यादा करंट चाहिए ना बेटा। पोटेंशियल ड्रॉप का फॉर्मूला होता है आई इंटू आर. आर तो फिक्स्ड है उस बेचारे का, जब तक करंट ज्यादा फ्लो नहीं कराओगे ज्यादा पोटेंशियल कैसे आएगा भाई? तो करंट बढ़ाने का काम कौन करता है? जीनर। जीनर कहता है ब्रेक डाउन कराओ, फैन कर करंट फ्लो कराओ, ढेर सारा करंट फ्लो कराओ, ढेर सारा करंट फ्लो होता है, यहां पे ड्रॉप ज्यादा हो जाता है। तो 500 में से 300 का ड्रॉप बचा सिर्फ 200, 200 में आपका लोड बढ़िया सेफ बचा हुआ है, ठीक है। तो ब्रेकडाउन में ज्यादा करंट फ्लो कराना is the trick of Zener working as a voltage stabiliser. ज्यादा करंट फ्लो करा दो अचानक से, ज्यादा करंट फ्लो होगा, यहां पे ढेर सारा ड्रॉप हो जाएगा, ज्यादा वोल्टेज जो आया है वो यहीं ड्रॉप हो जाएगा, आपका लोड जो है वो सेफ बचा रहेगा, ठीक है।
दिल बनाइए अगर बात समझ में आ गई है कि कैसे काम करता है जीनर, ठीक है बेटा। चलो कम ऑन, अब एक क्वेश्चन हो जाए, है कि नहीं, एक क्वेश्चन हो जाए, 2021 का क्वेश्चन कर लेते हैं, आ जाओ, 2021 का क्वेश्चन कर लेते हैं, आ जाओ, है ना। देखो लास्ट ईयर का क्वेश्चन है भाई, जिस पेपर को टफ पेपर बोला जाता है, पता नहीं क्यों, है ना, मतलब पता तो है वैसे क्यों बोला जाता है, पेपर टफ नहीं था, थोड़ा लेंदी था, है ना, बट उसमें भी आसान क्वेश्चंस थे, जैसे कि ये वाला पढ़ो एक बार, इसको सॉल्व करो आप, ठीक है। पहला स्टेटमेंट देखिए, a Zener diode is connected in reverse bias when used as a voltage regulator, ठीक है, पहला स्टेटमेंट ये है। दूसरा है potential barrier of PN junction lies between 0.1 to 0.3, ये दूसरा स्टेटमेंट है। पहला स्टेटमेंट है कि Zener is connected in reverse bias, दूसरा है पीएन जंक्शन का इतना होता है। चलो बताओ क्या आंसर है।
हेलो
मीटिंग में हूँ अभी, अभी मैं एक
सर एक कोरियर था।
क्या
कोरियर है अमेज़न से सर।
तो कर दो ना डिलीवर,
सर गार्ड से बात करना अलाउ।
कर देता हूँ, अलाउ, चलो कर रहा हूँ, अप्रूव कर रहा हूँ, अप्रूव कर रहा हूँ। अरे यार बेटा, एक तो ना ये कुछ कोरियर वोरियर आ जाता है क्लास के बीच में, अब उनको अप्रूवल देना पड़ता है गेट पे। बस एक सेकेंड रुक जाओ बच्चों, तब तक तुम इसका आंसर करो, है ना। ऑप्शंस ये हैं, ए बी सी या फिर डी। चलो कम ऑन। हाँ देखो भाई, करेक्ट आंसर है इसका डी। मैं आपको इसका सॉल्यूशन बताता हूं। A is correct but B is incorrect. कैसे? देखो, पहला कह रहा है कि Zener diode is connected in reverse bias when used as a voltage regulator, तो ये तो सही है बेटा, ये तो सही है। अरे जीनर को रिवर्स बायस में ही तो लगाते हैं ना वोल्टेज रेगुलेटर के अंदर, तो ये तो सही हो गया, पहला वाला तो बिल्कुल सही है। दूसरा वाला कह रहा है कि potential barrier of PN junction lies between 0.1 to 0.3। अभी अभी मैंने आपको बताया था, ग्राफ में भी दिखाया था कि पोटेंशियल बैरियर पीएन जंक्शन का लगभग 0.6 0.7 के आसपास होता है। 0.6 से 0.7 के बीच में होता है बेटा पोटेंशियल बैरियर। इसको ओवरकम करोगे तभी ऊपर जा पाओगे, है कि नहीं, है कि नहीं, है कि नहीं, है कि नहीं, है कि नहीं। तो 0.7 is the correct answer. 0.7 volt का करेक्ट है कि इतना पोटेंशियल बैरियर होता है एक पीएन जंक्शन डायोड के अंदर, और वो कह रहा है 0.1 से 0.3, 0.1 से 0.3 कह रहा है भाई, तो गलत हो गया ना। तो बी जो है वो गलत है, ए जो है वो सही है, ए सही बी गलत, कहने का मतलब ऑप्शन is D.
कहने का मतलब ऑप्शन is D. चलिए दिल बनाइए फटाफट, चलिए बेटा दिल बनाइए फटाफट, come on come on come on come on come on come on. 2020 का क्वेश्चन करवाता हूं, ठीक है। Increase in width of depletion region is due to, बताइए, increase in width of depletion region is due to reverse bias only, या फिर both forward and reverse bias, या फिर इंक्रीज फॉरवर्ड करंट, या फिर फॉरवर्ड बायस ओनली। इसका आंसर बताओ तो बेटा जल्दी से, come on. Question number 3 का आंसर बताओ तो बेटे। अरे ये तो बहुत आसान है क्वेश्चन नंबर 3 तो, इसका आंसर तो सीधा ए है भाई। डिप्लीशन लेयर का थिकनेस इंक्रीज कब होता है? रिवर्स बायस में होता है। और डिक्रीज कब होता है? फॉरवर्ड बायस में होता है। हमें रिवर्स बायस वाला ऑप्शन चूज करना है, ठीक है ना। रिवर्स बायस में ऐसा होता है बेटे। डन एंड डस्टेड है क्या? फटाफट बताओ तो। यस, डन एंड डस्टेड है क्या बच्चे? यस। चलो एक और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करवाता हूं मैं आपको, ठीक है। देखो बेटा एक और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैं आपको करवाता हूं, आ जाओ। एक बार आपसे पूछा गया, चार डायग्राम दे दिया गया और पूछा गया कि बताओ कौन सा फॉरवर्ड बायस है। अच्छा देखो, फॉरवर्ड बायस का लॉजिक क्या है भाई? ये वाला साइड पी साइड कहलाता है, ठीक है, और ये वाला साइड एन साइड कहलाता है। अगर पी कनेक्टेड है हायर पोटेंशियल से और एन कनेक्टेड है लोअर पोटेंशियल से, इसको हम लोग कहते हैं बेटा फॉरवर्ड बायस। यानी कि पी कनेक्टेड है हाई से, ठीक है, एन कनेक्टेड है लो से, ये कहलाता है अपना फॉरवर्ड बायस। आपने देखा था ना थोड़ी देर पहले अभी फॉरवर्ड बायस का डायग्राम, देखो मैं दिखा देता हूं अगर भरोसा नहीं हो रहा तो। फॉरवर्ड बायस देख लो बेटा, ये फॉरवर्ड बायस है, फॉरवर्ड बायस है, पी साइड कनेक्टेड है हायर से, एन साइड कनेक्टेड है लोअर से, है ना। तो डायग्राम आप यहां पे भी बना सकते हो कि ये पी हो गया, ये एन हो गया, पी कनेक्टेड है हायर से, एन कनेक्टेड है लोअर से, ठीक है, फॉरवर्ड बायस। अच्छा, वहीं पे अगर आपको रिवर्स बायस का डायग्राम बनाना है, है ना, अगर आपको रिवर्स, तो ये रिवर्स में देखिए क्या हो रहा है, पी कनेक्टेड है लोअर से और एन कनेक्टेड है हायर से, उल्टा हो गया। तो देखो ये पी साइड हो गया, ये एन साइड हो गया, पी कनेक्टेड है बेटा लोअर से, लोअर से, और एन कनेक्टेड है आपका हायर से, यानी कि प्लस से। तो ये आपका हो गया रिवर्स बायस। सबको याद हो गया? P connected to lower reverse bias, P connected to higher forward bias, ठीक है। तो एक बार क्वेश्चन आया था, एक बार नहीं बल्कि ये क्वेश्चन तीन बार आया है। कितने बार आया ये क्वेश्चन? तीन बार ये क्वेश्चन आया है। देखिए क्या क्वेश्चन मैं आपको बताता हूं। क्वेश्चन ऐसा है कि आइडेंटिफाई फॉरवर्ड बायस, ठीक है, आइडेंटिफाई फॉरवर्ड बायस। चलो मैं चारों ऑप्शन यहां पे आपको लिख के कराता हूं, आप आइडेंटिफाई करके बताना कि फॉरवर्ड बायस कौन सा वाला है। चलो पहला ऑप्शन फॉरवर्ड कौन सा है बताना, ठीक है। दूसरा ऑप्शन बेटा, तीसरा ऑप्शन बताओ, ए बी सी या डी, कौन सा है फॉरवर्ड बायस? सन 2017 में आया था ये क्वेश्चन, ठीक है। कौन सा है आपका फॉरवर्ड बायस? और क्वेश्चन कौन सा कराना है देख लेते हैं एक बार, और ये वाला करवा लेंगे, ठीक है, बहुत बढ़िया। हाँ जी, कौन सा फॉरवर्ड बायस? फॉरवर्ड बायस में P हायर पोटेंशियल के साथ होना चाहिए। P ये रहा, P ये रहा, P ये रहा, P ये रहा। अब देखते हैं माइनस फोर और माइनस थ्री, P जो है वो लोअर में कनेक्टेड है बेटा, माइनस फोर is lower ना, माइनस फोर छोटा है ना, फोर मत देखो, फोर और थ्री में ये मत बोल देना कि फोर बड़ा है सर और थ्री छोटा है, माइनस फोर is lower है ना। अच्छा यहां पे देखो P connected to minus two, यहां पे प्लस टू, तो minus two is again lower than plus two, तो ये भी लो हो गया। यहां पे प्लस फाइव, यहां पे प्लस थ्री, तो plus three is again low, low हो गया। लेकिन यहां पे माइनस टू और यहां पे जीरो, तो जीरो बड़ा है माइनस टू से, तो यही वाला ऑप्शन है जहां पे P connected है हाई के साथ। करेक्ट आंसर है आपका ये, P connected है हाई के साथ, तो करेक्ट आंसर है डी। ये आपका फॉरवर्ड बायसिंग हो गया। ये सब रिवर्स बायसिंग है, ये रिवर्स बायसिंग है, ये भी रिवर्स बायसिंग है, ये भी रिवर्स बायसिंग है। क्यों रिवर्स बायसिंग है? क्योंकि P जो है वो लो के साथ कनेक्टेड है, तो रिवर्स बायसिंग रहेगा, ठीक है ना। चलिए और देखते हैं, क्वेश्चन करते हैं बेटा, और आ जाओ। कंसीडर आइडियल डायोड, आइडियल तो आप लोग समझते ही हो, है ना, आइडियल कंसीडर करो, ठीक। यहां पे ऐसे है, यहां पे ऐसे है, यहां पे ऐसे है, एक रेजिस्टेंस है बेटा वन किलो ओम का, ठीक है। यहां का पोटेंशियल है माइनस सिक्स वोल्ट, यहां का पोटेंशियल है प्लस फोर वोल्ट। बताइए कितना करंट फ्लो होगा इन द सर्किट, ठीक है, कितना करंट फ्लो होगा भाई इन द सर्किट, कितना करंट फ्लो होगा इन द सर्किट? हाँ come on, zero, zero current flow होगा। क्यों सर? देखो मैं बताता हूं, आइडियल है ये, ठीक है ना, पहली बात तो ये आइडियल है। अब दूसरी बात देखो कि फॉरवर्ड में है कि रिवर्स में है, फॉरवर्ड में है या रिवर्स में है। देखिए आप, P जो है बेटा इसका वो कनेक्टेड है लो पोटेंशियल से, देख रहे हो आप, P जो है वो कनेक्टेड है लो पोटेंशियल से और N जो है वो कनेक्टेड है आपका हाई पोटेंशियल से।
कौन सा बायसिंग हुआ बताओ फटाफट। सर ये हुआ रिवर्स बायसिंग, ये हुआ आपका रिवर्स बायसिंग। और रिवर्स बायसिंग में रेजिस्टेंस की वैल्यू आइडियल के केस में कितनी हो जाती है? इनफाइनाइट हो जाती है। तो अगर इनफाइनाइट रेजिस्टेंस होगा तो V बराबर I R से करंट कितना आएगा? I बराबर V by R. R he infinite हो गया तो करंट तो जीरो ही होना है ना। A is the correct answer. पता है ये जब क्वेश्चन आया था ना तो पोटेंशियल उल्टा था, मैंने उल्टा कर दिया है, मैंने पोटेंशियल को उल्टा कर दिया है। एक्चुअल क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में वो ऐसा है कि यहाँ पे प्लस फोर वोल्ट है, ठीक है, मैंने उल्टा कर दिया था। यहाँ पे आपका वन किलो ओम है, वन किलो ओम ही है ना, हाँ वन किलो ओम है, और यहाँ पे जो है आपका वो माइनस सिक्स वोल्ट है। ऐसा था ये क्वेश्चन, ठीक है। अब देखो क्या होगा, अब आप बोलेंगे कि P connected है हाई से, N connected है लो से, है ना। अब ये हो गया आपका फॉरवर्ड बायसिंग। फॉरवर्ड बायसिंग में तो रेजिस्टेंस जीरो होता है, रेजिस्टेंस की वैल्यू जो है वो तो जीरो हो जाती है, है ना बेटा। अब वहां से आप सिंपली इसका आंसर निकाल लेंगे फिर उस केस में, ठीक है। तो then you will be able to calculate, मतलब रेजिस्टेंस की वैल्यू आपको ऐसे गिवन है यहाँ पे रेजिस्टर के केस में, तो यहां से आप इसका आंसर निकाल लेंगे, तो वहां से पोटेंशियल डिफरेंस आ जाएगा and you will be able to calculate it, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। मतलब अगर रेजिस्टेंस गिवन है तो लेना पड़ेगा, है ना, रेजिस्टेंस तो ये गिवन है ना वन किलो ओम, इसका रेजिस्टेंस जीरो होगा ना बेटा, इसका रेजिस्टेंस जीरो बोल रहा हूं मैं, ठीक है ना। ये जो गिवन है वो तो लेना ही है आपको। पीएन जंक्शन का जीरो हो गया, पीएन के जगह पे आप जीरो रेजिस्टेंस बना दो, ये तो आपको लेना ही है वन किलो ओम। कोई बोल रहा है सर रेजिस्टेंस जीरो तो आंसर कैसे आएगा? ये वन किलो ओम लेना है रे नमूने, खाली पीएन जंक्शन के अंदर का रेजिस्टेंस जीरो हो गया, इसका रेजिस्टेंस जीरो हो गया, इसका जो गिवन है वो तो है ही, है ना। अच्छा अब देख लो कितना आ जाएगा, यहाँ पे फोर वोल्ट, यहाँ पे minus six volt. Potential difference कितना है? टू मत बोल देना potential difference, please please two मत बोल देना, पोटेंशियल डिफरेंस टेन है बेटा। फोर माइनस माइनस सिक्स करोगे ना तो टेन आएगा पोटेंशियल डिफरेंस, अपॉन रेजिस्टेंस है टेन की पावर थ्री, वन किलो ओम मतलब टेन की पावर थ्री, तो आपका आंसर यहां से आ जाएगा टेन की पावर माइनस टू एम्पियर। सबका आया है? टेन की पावर माइनस टू एम्पियर सभी का आया है, राइट? चलो बहुत बढ़िया। तो ऐसे वाले क्वेश्चन तो कर लोगे, और मैं देख रहा था बाकी सब भी सिमिलर से ही होते हैं, है ना, आप लोगों से हो जाएंगे बेटा बाकी क्वेश्चंस भी, है ना। तो ट्राई कर लीजिएगा, you will be able to do it. और वैसे भी मैं प्रैक्टिस सेशन इसका कल रखूंगा, है ना, तो प्रैक्टिस सेशन में मैं आपको पीवाईक्यू ही करवाऊंगा मोस्ट प्रोबेबली, ठीक है। चलिए एनीवेज आइए आगे बढ़ते हैं, लेट्स मूव अहेड now. अब है बेटा next topic, half wave rectifier and full wave rectifier, ठीक है। देखो क्या होता है ये, आप रेक्टिफायर का इस्तेमाल करते हैं to convert alternating current into direct current.
ये कैसा करंट है? एसी, ऑल्टरनेटिंग करंट है बेटा ये, है ना। इसको डीसी में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग रेक्टिफायर का इस्तेमाल करते हैं। रेक्टिफायर में क्या होता है, सर्किट कैसी दिखाई देती है, तो एक डायोड यहां पे लगा होता है, पीएन जंक्शन डायोड एक यहां पे लगा होता है, ठीक है। और यहां पे होता है अपना लोड। सिंपल डायग्राम एकदम बता रहा हूं, यहां पे होता है अपना लोड। अब देखो क्या होगा, जब आप यहां पे प्लस और माइनस लोगे, क्योंकि प्लस माइनस तो चेंज होता रहेगा ना, ऑल्टरनेटिंग करंट है, कभी प्लस होगा कभी माइनस होगा। जब आप यहां पे प्लस लोगे और नीचे माइनस लोगे तो देखो ये प्लस जो है वो पी से कनेक्ट हुआ, राइट, तो ये फॉरवर्ड बायसिंग, फॉरवर्ड बायसिंग मतलब कंडक्शन होगा। तो ये पहले हाफ साइकिल के करस्पॉन्डिंग था, इसके करस्पॉन्डिंग, इसके करस्पॉन्डिंग कंडक्शन हुआ पहले हाफ साइकिल। अब देखिए जैसे ही ये वाला हाफ साइकिल खत्म हो गया ना, ये वाला हाफ साइकिल, अब देखिए करंट नेगेटिव में जा चुका है, नेगेटिव में जा चुका है, मतलब पोलैरिटी पलट चुकी है, पोलैरिटी यहां पे माइनस और यहां पे प्लस आ चुका है अगले हाफ साइकिल में। वो जो नीचे वाला दिख रहा है ना, उसके लिए ऐसा सिचुएशन बनेगा, ऊपर माइनस और नीचे प्लस, यानी कि ये चला जाएगा, देखो पी के साथ नेगेटिव, यानी कि ये चला जाएगा रिवर्स बायस में। अब आप बताओ इस बार कंडक्शन होगा कि नहीं होगा? नहीं होगा, रिवर्स बायस में चला गया, कैसे होगा कंडक्शन, है ना। ये माइनस हो गया तो माइनस पॉजिटिव पी के साथ कनेक्टेड है, reverse bias, no conduction, no conduction तो फ्लैट लाइन बना दो आप, फ्लैट लाइन बना दो बेटा, इसका आउटपुट आया जीरो, नो कंडक्शन। अब फिर से देखो पॉजिटिव हाफ साइकिल चला गया, पॉजिटिव फिर से हो गया, मतलब फिर से यहां पे प्लस आ गया, फिर से यहां पे माइनस आ जाएगा नीचे, प्लस माइनस, है ना। फिर से कंडक्शन होगा, कंडक्शन होगा मतलब फिर से देखो ऐसे। उसके बाद देखेंगे तो फिर से नेगेटिव वाला आ जाएगा, मतलब यहां पे नेगेटिव यहां पे पॉजिटिव, फिर से कंडक्शन नहीं होगा, यानी कि फिर से अपना ऐसे। तो ऐसा चलता जाएगा बेटा, और बचेंगे सिर्फ पॉजिटिव पॉजिटिव वाले, जिसको डायरेक्ट करंट बोलते हैं। एक्चुअली डायरेक्ट करंट का मतलब सिर्फ ऐसा नहीं होता कि ऐसा ही रहेगा तो ही इसको डीसी बोलेंगे ना। डीसी का मतलब होता है कि नेगेटिव में नहीं जा रहा है वैल्यू, पॉजिटिव पॉजिटिव में रह रहा है या फिर जीरो भी हो रहा है तो ठीक है, नेगेटिव में नहीं जाना चाहिए। यहां तो आप देखो प्लस में भी जा रहा था, माइनस में भी जा रहा था, प्लस में भी जा रहा था, माइनस में भी जा रहा था, plus minus plus minus plus minus दोनों ही चल रहे थे, तो दोनों चल रहे थे तो ये एसी था। यहां खाली प्लस प्लस चल रहा है तो ये डीसी हो चुका है। तो एसी को आपने डीसी में कन्वर्ट कर लिया यूजिंग हाफ वेव रेक्टिफायर, ठीक है। फुल वेव रेक्टिफायर भी होता है भैया एक। फुल वेव रेक्टिफायर में दो डायोड लगे होते हैं ऊपर और नीचे। मैं डायग्राम बना के बताऊंगा तो आपको ज्यादा चमकेगा। देखो अब दो डायोड लगा दो आप, ठीक है ना। ऊपर एक डायोड लगा दो यहां पे, ये देखिए पहला डायोड हो गया बेटा। नीचे एक डायोड लगा दो आप यहां पे, ये देखिए आपका ये दूसरा डायोड हो गया बच्चे, ये आपका लोड रेजिस्टेंस हो जाता है बेटा, ठीक है। अब देखो क्या होगा, मैं तो बताता हूं, ध्यान से सुनना।
यहां से जब इनपुट आया, ये देखो इनपुट है ये, ठीक है, जब यहां से इनपुट आया तो पहले प्लस आया, यानी कि यहां पे प्लस यहां पे माइनस। तो सोचना इस केस में ये वाला डायोड कंडक्ट कराएगा क्योंकि ये फॉरवर्ड बायस में है, देख रहे हो, P connected to higher, P is connected to higher, तो कंडक्ट कराएगा, कंडक्ट कराएगा तो इसका मतलब आउटपुट मिला, कंडक्ट कराएगा इसका मतलब आउटपुट मिला। ये कंडक्ट कराया क्या? नहीं कराया, ये नहीं कराया, देख लो, क्योंकि इसका जो P है वो माइनस से कनेक्टेड है, इसने मना कर दिया कंडक्ट कराने से, बोलता है मैं रिवर्स में हूं, मैं नहीं कराऊंगा कंडक्ट, ठीक है। सेकेंड हाफ साइकिल में जब नेगेटिव में आप जाएंगे तो ये माइनस बन जाएगा और ये प्लस बन जाएगा, उल्टा हो जाएगा। तो देखो माइनस बन गया, मतलब ये अब रिवर्स में जा चुका है, अब ये मना कर देगा, ये बोलेगा मैं नहीं करा रहा कंडक्ट, लेकिन ये बोलेगा कोई बात नहीं तू मत करा, मैं हूं ना, किसका है तुमको इंतजार, मैं हूं ना, पी पॉजिटिव, अरे ये आ गया फॉरवर्ड बायस में, तो इस बार ये D2 conduct करा लेगा। पहले वाले में D1 ने कराया था, है ना, पहले वाले में डायोड नंबर 1 ने कराया था, अब डायोड नंबर 2। तो ये दोनों ना काम बांट देते हैं अपना अपना, कि एक बार तू कर लेना, एक बार मैं कर लूंगा, क्योंकि एक बार एक फॉरवर्ड बायस में होता है तो दूसरा रिवर्स में, एक बार दूसरा रिवर्स में होता है तो पहला फॉरवर्ड में, ऐसे चेंज होते रहते हैं ये दोनों, ठीक है ना। अब मान लो फिर से ये पॉजिटिव आ गया, फिर से पॉजिटिव आ गया, तो यहाँ पे फिर से प्लस, यहाँ पे माइनस, तो ये अपना फॉरवर्ड, ये अपना रिवर्स, तो फॉरवर्ड वाला कराएगा कंडक्ट, फॉरवर्ड वाले ने कंडक्ट कराया मतलब D1 ने कराया। फिर से देखो उसके बाद नेगेटिव आ जाएगा, आगे चलता रहेगा ऐसे, है ना। फिर से नेगेटिव आएगा तो नेगेटिव में फिर से ये बोलेगा मैं रिवर्स हूं, ये बोलेगा मैं फॉरवर्ड हूं, मैं करा लूंगा कंडक्ट, तुम मत कराओ, तो D2 करा लेगा बेटा, तो अगला फिर से D2 का आ जाएगा। तो ये पूरा का पूरा वेव रेक्टिफाई हो गया, बीच में जीरो कहीं नहीं मिला है, है ना, बीच में फ्लैट लाइन कहीं नहीं मिली है। इसमें क्या होता था, बीच में एक फ्लैट लाइन मिल जाती थी, देख रहे हो यहाँ पर फ्लैट हो जाता था, तो ये हाफ वेव रेक्टिफाई होता था, उसमें फुल वेव रेक्टिफाई हो जाता है। ये थ्योरेटिकल है, यहां से ज्यादा क्वेश्चन नहीं आता है, ठीक है। ये H W R F W R theoretical चीज है, थोड़ा सा आपने समझ लिया, इसमें ज्यादा क्वेश्चन पूछने को कुछ बचता नहीं है इनके पास, ठीक है। आखिरी टॉपिक पे अपन आ चुके हैं बेटा, जिसका नाम है ट्रांजिस्टर। क्लास करीब करीब आधा घंटा और चलेगी और फिर अपना टॉपिक आज का खत्म होगा, ठीक है। चलो एक बार दिल बनाओ यार, ठंडे तो नहीं पड़े हो ना, आखिरी टॉपिक से पहले ठंडे नहीं पड़ना है ना, है ना। ट्रांजिस्टर अच्छे से करेंगे उसके बाद जाएंगे बेटा। Half wave rectifier, full wave rectifier, खाली थ्योरी इतना सा ध्यान में रखो कि किसमें कितना डायोड यूज हो रहा है, कैसे कैसे काम कर रहा है, बस, ठीक है ना। बाकी उससे ज्यादा क्वेश्चंस आते भी नहीं है, आपको बस पता होना चाहिए। एक क्वेश्चन एक बार जो आया था ना, वो मैं आपको करवा दूंगा, don't worry, है ना, we will do that. But फिलहाल आगे की थोड़ी सी पढ़ाई कर लेते हैं। देखो क्या है आगे, ट्रांजिस्टर। ट्रांजिस्टर एक ऐसा डिवाइस है जिसमें तीन जंक्शंस होते हैं।
एक होता है बेटा एमीटर, मैं लिख के बता देता हूं, है ना। पहला वाला होता है अपना एमीटर, बीच वाला होता है अपना बेस, और लास्ट वाला होता है अपना कलेक्टर। जितने भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस आप लोग यूज करते हैं सब में ट्रांजिस्टर लगा होता है। देखने में ऐसा डब्बा जैसा नहीं होता है बिल्कुल भी, है ना, देखने में एक छोटा सा डिवाइस होता है वो, बट हाँ हमको तो पढ़ना है, हमको तो समझना है, तो हम ऐसे ब्लॉक डायग्राम से इसको समझेंगे, ठीक है। एमीटर में बहुत हाई डोपिंग करी जाती है, बहुत हाई डोपिंग करी जाती है, बहुत ज्यादा डोपिंग करी जाती है। बेस में बहुत कम डोपिंग करी जाती है और कलेक्टर में बहुत मॉडरेट डोपिंग करी जाती है। तो मैं लिख देता हूं उसको यहां पे, ठीक है। एमीटर में हाई डोपिंग होती है, बेस में जो है लो डोपिंग करी जाती है, ये सब याद रखना बेटा ना। और कलेक्टर में जो है ना मॉडरेट अमाउंट में डोपिंग करी जाती है। ये सारे क्वेश्चन पहले आ चुके हैं, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है ये कि एमीटर सबसे ज्यादा हाईली डोप्ड रीजन कौन सा है, तो एमीटर है, है ना। ये सब क्वेश्चन आते रहते हैं, इन सब के लिए आपको तैयार रहना। तो एमीटर में वेरी हाई डोपिंग। अब देखो ये दो टाइप का होता है, एक पीएनपी होता है, एक एनपीएन होता है। मान लो एनपीएन का अगर मैं एग्जांपल लूं तो इसका मतलब हुआ कि यहां पे एन हो गया, यहां पे पी हो गया और यहां पे एन हो गया, है ना, एनपीएन। तो बेटे जरा बताओ एन में ज्यादा क्या रहेंगे, मेजॉरिटी में क्या रहेंगे? इलेक्ट्रॉन्स। यहां पे क्या रहेंगे ज्यादा मेजॉरिटी में बेटे? इलेक्ट्रॉन्स। एन है ना तो इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। पी में क्या रहेंगे मेजॉरिटी में? तो होल्स। तो ये होल्स बना दिया मैंने, सर्कल का मतलब होल है। फिर से एन आ गया कलेक्टर के अंदर, तो अगेन यहां पे आपका इलेक्ट्रॉन, तो एन पी एन। तो दो एन है साइड साइड में और बीच में पी का सैंडविच बना हुआ है। सैंडविच ऐसे बनता है ना, दो साइड ब्रेड होते हैं, बीच में वो आलू टिक्की है ना, बर्गर कह लो, सैंडविच कह लो, भूख तो नहीं लग गई सुन के। तो दोनों साइड एन और एन है और बीच में पी का सैंडविच अपना बना रखा है आपने, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब देखिए ये काम कैसे करता है। एमीटर और बेस वाला जो जंक्शन है ना वो हमेशा फॉरवर्ड बायस में रहता है। एमीटर और बेस वाला जंक्शन किसमें रहता है बेटा? फॉरवर्ड बायस में रहता है। फॉरवर्ड बायस बनाओ, एन को किसके साथ कनेक्ट करोगे? छोटे के साथ, तभी तो फॉरवर्ड बनेगा, है ना। और देखो ये पी आ रहा है इधर से, पी आ रहा है इधर से, इसको करोगे बड़े के साथ। क्या फॉरवर्ड बायस सबको समझ में आया बेटा? अरे देखो ना, N, N is connected to lower potential और यहां पे आपका पी है, P is connected to higher potential, तो फॉरवर्ड बायस हो गया। तो बेस एमीटर जंक्शन या फिर emitter base junction forward bias में होता है, जबकि base collector junction reverse bias में।
बेस कलेक्टर जंक्शन किसमें होता है बेटा? रिवर्स बायस में। तो इसको रिवर्स बायस बनाओ तो, तो देखो ये P है, P should be connected to low and N should be connected to high. ये हो गया आपका रिवर्स बायस। समझ में आया? समझ में आया? Emitter base junction forward bias, base collector junction reverse bias. तो ये रिवर्स बायस बन गया, ये अपना फॉरवर्ड बायस बन गया। बैटरी एक बार चेक कर लो सही लगाई कि नहीं लगाई है, देख लो भाई। P को कनेक्ट किया है लो के साथ तो रिवर्स बायस है ना, ये बिल्कुल सही है। इधर देखो P को कनेक्ट किया है इस तरफ हाई के साथ, तो ये फॉरवर्ड बायस हो गया। अब देखो काम कैसे करता है ना, देखो ध्यान से सुनना। यहां पे प्लस है, इधर लेफ्ट की तरफ माइनस है, तो प्लस से माइनस इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी क्या बेटा ऐसे? हाँ। और यहां पे फॉरवर्ड बायस है ना, तो एक पतला सा डिप्लीशन लेयर बनेगा, पतला सा डिप्लीशन लेयर। कैसा डिप्लीशन लेयर भाई? एकदम पतला सा डिप्लीशन लेयर बनेगा। क्यों सर? क्योंकि फॉरवर्ड बायस है, पतला सा डिप्लीशन लेयर, एकदम पतला सा। सेम कलर का बन गया क्या? अरे सेम कलर का क्यों बन गया भाई? इसको कोई और कलर का बनाओ, इस कलर का बना लेते हैं, चलो ब्लैक सा बना लेते हैं थोड़ा। ये डिप्लीशन लेयर बन गया पतला सा, ठीक है। अच्छा बताओ तो यहां पे डिप्लीशन लेयर कैसा बनेगा, पतला या मोटा? इधर रिवर्स बायसिंग है, कैसा बनेगा डिप्लीशन लेयर? मोटू। यहां पे थोड़ा सा मोटू बना लो, दो लेयर बना देते हैं, ठीक है। तो ये यहां का डिप्लीशन लेयर हो गया थोड़ा मोटा, ये यहां का डिप्लीशन लेयर हो गया बेटा। ओके, आप देख लो एक साइड का पतला एक साइड का मोटा है। पतला वाला फॉरवर्ड बायस है, मोटा वाला रिवर्स बायस है। सारी चीजें इंपॉर्टेंट है जो जो मैं पढ़ा रहा हूं, है ना। तो ये डिप्लीशन लेयर हो गया यहां का, ये डिप्लीशन लेयर हो गया यहां का। अब देखना यहां पे प्लस है, यहां पे माइनस है, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड लेफ्ट की तरफ आएगी। अगर इलेक्ट्रिक फील्ड लेफ्ट की तरफ आएगी बच्चों तो इलेक्ट्रॉन पे फोर्स आएगा राइट की तरफ, तो इलेक्ट्रॉन यहां से भागते हैं राइट की तरफ। ये देखो इलेक्ट्रॉन यहां से भागते हैं राइट की तरफ। देखना कंडक्शन कैसे होता है वो समझा रहा हूं, ठीक है ना। तो इलेक्ट्रॉन यहां से भागे राइट की तरफ, क्या इस डिप्लीशन लेयर को आराम से पार कर जाएंगे? पतला सा है, है ना, है ना, है ना, है ना, है ना, मस्त पार करेंगे सर इसको और यहां पहुंच जाएंगे, यहां पहुंच जाएंगे, इलेक्ट्रॉन्स उछल के यहां पहुंच जाएंगे। इलेक्ट्रॉन जब यहां पहुंचते हैं तो बड़ा डर लगता है इनको, क्योंकि आगे एक बहुत बड़ा डिप्लीशन लेयर पड़ा हुआ है। देख रहे हो आप, आगे एक बहुत बड़ा डिप्लीशन लेयर पड़ा हुआ है, बहुत बड़ा डिप्लीशन लेयर है आगे। तो बहुत सारे इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं ना बेटा, यहां से निकल के वापस आ जाते हैं, समझ रहे हो। पांच परसेंट इलेक्ट्रॉन नीचे से निकल के आ जाते हैं। आगे डिप्लीशन लेयर को देख के डर जाते हैं कि आगे कैसे जाएंगे भाई, बहुत बड़ा डिप्लीशन लेयर है, पता नहीं क्रॉस कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे। पांच परसेंट इलेक्ट्रॉन यहीं से निकल जाते हैं नीचे से। हाँ, बाकी के 95% यहां से यहां जाते हैं। आप बोलेंगे सर इतना मोटा डिप्लीशन लेयर है, कैसे आ गए इधर से इधर? रिवर्स बायसिंग खींच के लाता है। देखो कैसे, यहां पे प्लस है, यहां पे माइनस है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड किधर आएगी? प्लस से माइनस, यानी कि इस तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी बेटा।
इस तरफ आएगी ना इलेक्ट्रिक फील्ड, प्लस से माइनस, तो ये फोर्स किधर लगाएगी इलेक्ट्रॉन्स पे, इलेक्ट्रॉन्स पे फोर्स किधर लगाएगी, राइट की तरफ, तो ये खींच के ले आती है। देख रहे हो ना, लेफ्ट की तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड है, राइट की तरफ फोर्स लगेगा, ये खींच के ले आती है बेटा, ये खींच के इधर ले आती है। तो ऐसे आपका कंडक्शन कंप्लीट हो जाता है कि इलेक्ट्रॉन एमीटर से निकले, बेस में गए और फिर कलेक्टर पे पहुंच गए। ऐसे आपका कंडक्शन बेटा कंप्लीट होता है। सिंपल था क्या एकदम, explanation was very easy right, कि यहां से ले जाने का काम इस वाली बैटरी ने कर दिया, खींच के ले गया, यहां से कुछ पांच परसेंट इलेक्ट्रॉन्स नीचे चले जाते हैं, बाकी को खींच के ये वाली बैटरी यहां ले आती है। ठीक है, सिंपल सी बात हो गई। ओके सर, अब देखो क्या होगा, इलेक्ट्रॉन्स देखो किधर जा रहे हैं, इधर, ये इलेक्ट्रॉन का डायरेक्शन है, है ना। यहां पे कहां जा रहे हैं, इधर, ये इलेक्ट्रॉन का डायरेक्शन है। इलेक्ट्रॉन्स कहां जा रहे हैं, इधर, इधर, तो ये इलेक्ट्रॉन्स का डायरेक्शन है। आपने सुना होगा इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन के ऑपोजिट करंट की डायरेक्शन होती है, सुना है सभी ने? इलेक्ट्रॉन के डायरेक्शन के ऑपोजिट बेटा करंट की डायरेक्शन होती है, सबने सुना है, है ना। तो आप बता सकते हो क्या यहां पे एमीटर में करंट किधर होगा, लेफ्ट की तरफ होगा, ये होगा आपका एमीटर करंट। यहां पे करंट किधर होगा, ऊपर की तरफ होगा, ऑपोजिट टू इलेक्ट्रॉन, ऊपर की तरफ होगा बेटा, ऊपर की तरफ होगा। ये है आपका base current, base current IB, ठीक है। और यहां पे करंट किधर होगा, तो लेफ्ट की तरफ होगा। ये कौन सा करंट है, आईसी, कलेक्टर करंट। तो तीन करंट होते हैं यहां पे, आईई होता है, आईबी होता है और आईसी होता है। डायरेक्शन देख लो, इलेक्ट्रॉन के फ्लो के एकदम ऑपोजिट लिया है, जिधर भी इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहा है उसके बिल्कुल ऑपोजिट लिया है, ठीक है। अब देख बेटा, ये आई ई यहां से ऐसे आ रहा है, ये आई ई यहां से ऐसे आ रहा है, ये आई ई यहां से ऐसे आ रहा है, ये आई ई यहां से ऐसे आ रहा है, ठीक है। तो ये आई ई इस जंक्शन में ऐसे आ रहा है अंदर की तरफ, ये है आपका आई ई इस जंक्शन में अंदर की तरफ आ रहा है, ठीक है ना। यहां से ऐसे घूमता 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 यहां पहुंच गया। अच्छा, आई सी किधर जा रहा है, तो ये ऊपर की तरफ इधर जा रहा है, राइट, ऐसे जा रहा है ना आई सी, ये आई सी हो गया, ये आपका आई सी इधर जा रहा है बेटे, ये देखो ये ऐसे जा रहा है आई सी, ठीक है। यहां पे बनाओगे तो ये आई सी इधर जा रहा है, ये वाला आपका आई सी हो गया। अगर इस जंक्शन में, अगर इस वाले जंक्शन में किरचॉफ लॉ लगाया जाए तो क्या तुम मुझे रिलेशन बता सकते हो क्या आई ई, आई बी और आई सी के बीच में? मैं तो बता सकता हूं भाई, तुम्हारा नहीं पता। जितना इनपुट उतना ही आउटपुट। तो देखो इस जंक्शन में इनपुट कितना आया, आई ई इनपुट आया है। देख लो बेटा अंदर, अंदर कितना आया, आई ई अंदर आया, देख लो, और आई बी भी बाहर जा रहा है और आई सी भी बाहर जा रहा है, यानी कि बराबर I B plus I C हो जाएगा। अब इतना ताम झाम, इतना डायग्राम वायग्राम सब ठीक है अपनी जगह पे, सबसे थोड़ा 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 थ्योरी क्लियर होता है, लेकिन असली जो टेक अवे है ना इस पूरे स्लाइड से वो ये है कि एमीटर करंट बराबर base current plus collector current. बाकी के ताम झाम का क्या करें सर, पढ़ लिया, पढ़ना था पढ़ लिया, है ना, पढ़ना था ना भाई, पढ़ लिया, क्या करना है और, बस खत्म, पढ़ने के लिए पढ़ लिया। बस एक बात बताओ, अगर पांच परसेंट इलेक्ट्रॉन यहां पे आए थे बेटा, तो क्या मैं कह सकता हूं क्या कि base current is only five percent of emitter current? हाँ, तो कलेक्टर करंट कितना होगा, कितना percent of emitter current? ninety five percent of emitter current होगा। सही है ना, ये तो सही कह रहा हूं ना मैं बिल्कुल। बेस करंट सिर्फ पांच परसेंट है, सिर्फ पांच परसेंट ऑफ एमिटर करंट है बेस करंट, और कलेक्टर करंट कितना है तो वो पचानवे परसेंट है। यहां से लोगों ने दिमाग लगाना शुरू किया, मैं बताता हूं दिमाग क्या लगाया, ठीक है, नोट्स तुमको मिल जाएगा, ठीक है ना, आराम से बना लेना डायग्राम वगैरह। दिमाग क्या लगाया ना लोगों ने, लोगों ने बोला कि अगर मैं इस पे इनपुट लगा दूं, बेस करंट में अगर मैं इनपुट लगा दूं, और अगर मैं कलेक्टर करंट में आउटपुट लगा दूं तो क्या होगा पता है? इनपुट देना पड़ेगा सिर्फ पांच परसेंट ऑफ आई ई और आउटपुट मिल जाएगा पचानवे परसेंट ऑफ आई ई। मतलब इनपुट कम और आउटपुट बहुत ज्यादा। इसको बोलते हैं बेटा एम्प्लीफिकेशन। एम्प्लीफिकेशन हो जाएगा हमारा, एम्प्लीफिकेशन हो जाएगा बेटा हमारा, यस। तो इनपुट कहां लगाया, इनपुट कहां लगाया मैं बताता हूं। इनपुट लगाया गया है बेस और एमीटर के बीच में, और आउटपुट कहां लगाया गया है, आउटपुट, आउटपुट लगाया गया है कलेक्टर और एमीटर के बीच में। इसको प्यार से बोलते हैं बेटा common emitter amplifier. Common emitter, देखो कॉमन सेंस है, बताओ तो कॉमन एमीटर क्यों बोलते हैं? क्योंकि इनपुट साइड में भी एमीटर है <laughs> और आउटपुट साइड में भी एमीटर है, इसीलिए इसको कॉमन एमीटर एम्पलीफायर बोलते हैं। अब देखना, इनपुट वोल्टेज, इनपुट वोल्टेज इसको बोलते हैं अपन वीबीई, सही है क्या? हाँ। इनपुट करंट I input, इसको बोलते हैं अपन डेल्टा आई बी, सही है क्या? अरे इनपुट, इनपुट करंट बेटा I B, I B, I B है ना, आई बी, हाँ सही तो बोल रहा हूं। सोचो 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 सोचो, कुछ गलत नहीं लिख रहा बेटा, सब सही लिखा हुआ है। अच्छा अब आप इसी तर्ज पे बताइए तो आउटपुट वोल्टेज क्या होगा? आउटपुट वोल्टेज वीसीई, ये आउटपुट वोल्टेज हो जाएगा। और आउटपुट करंट क्या होगा बच्चे? आउटपुट करंट, करंट आउटपुट कहां लिया है? Delta IC, change in collector current.
है ना, है ना, है ना, है ना, है ना, है ना, है ना। इनपुट यहाँ पे लगा है कि नहीं बी और ई के बीच में? बिल्कुल sir. Input current base current है कि नहीं? बिल्कुल सर। आउटपुट सी और ई के बीच में है कि नहीं है? बिल्कुल है सर। तो आउटपुट करंट आईसी है कि नहीं है? बिल्कुल है सर। अब देखो रेजिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है जानते हो? V बराबर I into R है ना, तो R बराबर V by I, तो इनपुट रेजिस्टेंस हो जाएगा V B E upon delta I B, ये इनपुट रेजिस्टेंस हो गया। अरे बेटा वोल्टेज अपॉन करंट कितना आसान है यार, कितना आसान है यार सर, कितना आसान करके बता रहे हैं यार आपको। आउटपुट रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा पता है? आउटपुट रेजिस्टेंस हो जाएगा V C E divided by delta I C. इन तीनों फॉर्मूले में जरा भी दिक्कत मेरे ख्याल से तो नहीं आई होगी। कॉमन एमीटर एम्पलीफायर बनाया है, है ना, बेस की तरफ अपना इनपुट लगा दिया है, कलेक्टर की तरफ अपना आउटपुट लगा दिया है। तो इनपुट वोल्टेज ऐसे लिखा जाएगा, इनपुट करंट ऐसे लिखा जाएगा, इनपुट रेजिस्टेंस ऐसे लिखा जाएगा, आउटपुट वोल्टेज ऐसे लिखा जाएगा, आउटपुट करंट ऐसे लिखा जाएगा, आउटपुट रेजिस्टेंस ऐसे लिखा जाएगा। दिल बना दो अगर तीनों चीजें एकदम दोनों साइड से क्लियर हैं, तीनों चीजें। वोल्टेज लिखना आ जाएगा आपको आज के बाद इनपुट वाला, हाँ करंट लिखना आ जाएगा इनपुट वाला, और रेजिस्टेंस भी लिखना आ जाएगा आपको इनपुट वाला, है ना। इसको डायनेमिक रेजिस्टेंस बोलते हैं, इसको बेटा डायनेमिक रेजिस्टेंस बोलते हैं क्योंकि ये रेजिस्टेंस कुछ ऐसा सा होता है, स्ट्रेट लाइन नहीं होता है, डायनामिक रेजिस्टेंस होता है, हर पॉइंट पे अलग-अलग स्लोप इसका आता है, है ना। अगर आप वी और आई का ग्राफ बनाएंगे ना, हर पॉइंट पे इसका स्लोप जो है वो अलग-अलग आएगा, डायनेमिक रेजिस्टेंस बोलते हैं। बट छोटे से चेंज के लिए ये ओम्स लॉ को फॉलो करता है। छोटे से चेंज के लिए, छोटा सा चेंज ले लो वोल्टेज का, छोटा सा चेंज ले लो करंट का, it follows the Ohm's law. तो यही ओम्स लॉ इसीलिए मैंने लगाया है यहाँ पे, ठीक है। चलिए, तो इनपुट हो गया, आउटपुट हो गया। अब देखिए मजा आएगा बहुत, अब देखिए बेटा मजा आएगा बहुत। देखिए करंट एम्प्लीफिकेशन, एम्प्लीफिकेशन या फिर जिसको आप कह सकते हैं करंट गेन, ठीक है। करंट एम्प्लीफिकेशन कह लीजिए, चाहे आप इसको करंट गेन कह लीजिए बेटा, दो टाइप का होता है, ठीक है, दो टाइप का होता है। मैं आपको दोनों टाइप का जो है जल्दी से अभी बताता हूं। देखो, एक होता है बेटा beta, base current amplification factor.
Delta I C upon delta I B. बताओ सही बोल रहा हूं क्या? आउटपुट यही लिया था क्या? इनपुट यहां लिया था क्या? हाँ। आउटपुट बड़ा था क्या? बड़ा बड़ा बड़ा, हाँ। तो ये आता है हमेशा ग्रेटर देन वन, हमेशा आता है बेटा ग्रेटर देन वन। इसकी वैल्यू होती है कुछ ट्वेंटी से लेके हंड्रेड तक। कैसे सर, कैसे ट्वेंटी से हंड्रेड कैसे कह रहे हो? देखो अगर मैं डेल्टा आईसी की बात करूं ना तो 95% ऑफ आईई है, और अगर मैं डेल्टा आईबी की बात करूं ना तो 5% ऑफ आईई है, है ना। आईई ने आईई को मार दिया, इसको आप कैंसिल कर लो, 20 के आसपास ही तो आएगा ना, 95 डिवाइडेड बाई 5 है ना, लगभग 20 के आसपास आएगा। ये 20 से 100 के बीच में हो सकता है, depending on the different different questions. इसको बोलते हैं बेटा base current amplification factor, base current amplification, direct question आते हैं इनसे, है ना, एम्प्लीफिकेशन फैक्टर, ठीक है। एक और होता है एमीटर करंट एम्प्लीफिकेशन फैक्टर, एक और होता है एमीटर करंट एम्प्लीफिकेशन फैक्टर, जिसका मतलब होता है delta I C upon delta I E. अच्छा ये बताओ ग्रेटर देन वन आएगा कि लेस देन वन आएगा? ये लेस देन वन आएगा, क्योंकि ये 95% ऑफ आई ई होता है, 95% ऑफ आई ई, तो ये 0.95 के आसपास आता है, 0.95 से 0.99 तक इसकी वैल्यू होती है। इसको बोलते हैं emitter current amplification factor, emitter current amplification factor, ठीक है। अब अगला सवाल आपके मन में यही आ रहा होगा कि सर अल्फा और बीटा का एक रिलेशन होता है, वो भी बता देते आप, है ना। ये तो आपने बता दिया, अल्फा और बीटा के बीच का रिलेशन भी बता दो, तो देखो वो भी कर लेते हैं फटाफट, टॉपिक ही तो है, टॉपिक से तो निपटाने हमें, है ना। तो बेटा अभी अभी एक फॉर्मूला किया था, याद है, एमीटर करंट बराबर base current plus collector current, किया था ना ये फॉर्मूला हमने। हाँ, अब देखो इसको भी आईसी से डिवाइड कर दो, इसको भी आप आईसी से डिवाइड कर दो, इसको भी आप आईसी से डिवाइड कर दो, ठीक है। अब देखना ये क्या चीज है, आई ई अपॉन आई सी, क्या है ये? ई बाई सी, देखो सी बाई ई होता है अल्फा, है ना, आई सी अपॉन आई ई होता है अल्फा, तो आई बाई सी क्या होगा? वन बाई अल्फा। अरे वाह, ये क्या है देखो बी बाई सी, देखो सी बाई बी होता है beta, C upon B beta होता है, तो बी बाई सी क्या होगा? One upon beta plus one.
अगर आप ये वाला फॉर्मूला याद रखते हैं ना कि एमिटर करंट बराबर base current plus collector current, तो आप बाकी के सारे फॉर्मूले तुरंत डेराइव कर सकते हैं। अल्फा तुरंत निकाल सकते हैं, बीटा तुरंत निकाल सकते हैं, ठीक है ना। तो अल्फा ये हो गया, आईसी से डिवाइड कर दिया तो ये वन अपॉन अल्फा बन गया, ये वन अपॉन बीटा बन गया, ये प्लस वन। डेरिवेशन इसलिए करा रहा हूं ताकि रटना ना पड़े आपको चीजों को, ठीक है। अब मान लो बीटा गिवन है, अल्फा निकालना है, ठीक है। तो देखो वन अपॉन अल्फा बराबर, इसको सॉल्व कर लो आप, तो beta will be the LCM, ठीक है ना, बीटा हो जाएगा आपका एलसीएम, ये आ जाएगा वन प्लस बीटा, तो अल्फा की वैल्यू आ जाएगी beta upon one plus beta. Check करो तो बेटा सही लिखा है सर ने, अल्फा की वैल्यू सही लिखी है बेटा, beta upon one plus beta, है ना। सॉल्व ही तो करना है और क्या करना है। और मान लो उल्टा है, अगर आपको अल्फा गिवन है बीटा निकालना है, अल्फा गिवन है बीटा निकालना है, तो देखो क्या होगा, इसको ऐसा लिख लो वन अपॉन बीटा बराबर one upon alpha minus one, है ना बेटा। वन को उधर भेज दो, वन को उठा के उस तरफ भेज दो, तो one upon alpha minus one बन जाएगा। तो वन अपॉन बीटा बराबर अल्फा is the LCM, यहां पे आ जाएगा वन माइनस अल्फा, तो बीटा की वैल्यू आ जाएगी alpha upon one minus alpha. अब ये सब बेटा बहुत ही कॉमन क्वेश्चंस हैं, बहुत फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस हैं कि अल्फा आपको दिया रहेगा, बीटा आपको निकालना है। अब ये टोटली मैं आप पे छोड़ रहा हूं कि आप ये डेराइव करके तुरंत फॉर्मूला निकालना पसंद करोगे या फिर ऐसे कर लोगे, याद कर लोगे डायरेक्ट, वो आप पे छोड़ता हूं मैं, ठीक है। आप तो मेरे लिए एक दिल बना दो बेटा, क्योंकि मैंने आपको एकदम बेसिक से शुरू करके कि इनपुट क्या होगा, आउटपुट क्या होगा, इनपुट में वोल्टेज क्या होगा, आउटपुट में वोल्टेज क्या होगा, है ना, input current, output current, input resistance, output resistance, सब पढ़ाते हुए मैंने आपको बीटा पढ़ा दिया, अल्फा पढ़ा दिया, है ना, और फिर बीटा और अल्फा का रिलेशन भी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। बस अब क्लास दस मिनट और चलेगी, है ना, खत्म होने वाली है। अच्छा, तो बीटा और अल्फा है ना, तो ये आपका रिलेशन सब हो गया, यहाँ पे भी लिखा हुआ है, प्रिंटेड फॉर्म में भी है ये चीज। अभी क्वेश्चन भी एक करवा दूंगा मैं आपको, है ना, टेंशन मत लीजिए आप लोग, ठीक है। पहले एक बार सारे फॉर्मूले हो जाएं, फिर मैं आपको क्वेश्चन भी करवा दूंगा। अगला टॉपिक है बेटा वोल्टेज गेन, कि आखिर वोल्टेज गेन कितना मिलता है, है ना। तो देखो वोल्टेज गेन कितना मिलता है। वोल्टेज गेन को एवी से डिनोट करेंगे और इसका फॉर्मूला बनेगा V output upon V input, ठीक है, V output upon V input. अच्छा, V बराबर I R होता है क्या? हाँ, I R तो होता है सर। तो देख बेटा फॉर्मूला क्या बनेगा, आउटपुट में तू लिखेगा I इंटू are, तो आई आउटपुट क्या होता है, delta I C output current, कलेक्टर में होता है ना आउटपुट, मल्टीप्लाइड बाय रेजिस्टेंस कौन सा लिखेंगे आप, आउटपुट वाला, divided by input voltage I into R. तो इनपुट करंट क्या है, आई बी और आर इनपुट। अब आप लोग मुझे बताओ ये क्या है भाई, delta I C by I B क्या है, ये आई सी बाई आई बी क्या है, ये आई सी बाई आई बी क्या है, ये है आपका बीटा। तो beta times R output upon R input is called voltage gain. Direct formula भी याद कर सकते हो ना, beta times R output divided by R input is called voltage gain. ठीक है, मान लो एक क्वेश्चन मैं देता हूं कि आर आउटपुट जो है वो है 5000 ओम, ठीक है, आर इनपुट जो है वो 500 ओम है और बीटा की वैल्यू है मान लो 100, 20 से 100 हो सकता है ना, बीटा का वैल्यू 100 है। बताओ वोल्टेज गेन कितना होगा, तो क्या करोगे, सिंपल फॉर्मूला है sir, beta R output R input, ऐसे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है ना, डायरेक्ट एकदम। तो यहाँ पे 100 आ गया, आर आउटपुट हो गया आपका 5000 और नीचे हो गया आपका 500, दो जीरो गए, दो जीरो गए, आंसर आ जाएगा आपका 5000। वोल्टेज गेन इतना है, है ना, 5000 वोल्टेज गेन हो गया बेटा, नहीं सॉरी 5 भी तो कैंसिल होगा, 10,000, my bad, 5 भी तो कैंसिल होगा, 10,000 है ना, अरे 10,000 बोल रहा हूँ, 1000 लिखा 1000 है, 10,000 बोल रहा हूँ बेकार में, 1000 होगा, ठीक है ना, जो भी है आपने सही निकाल लिया था। तो this is how you will solve it. तो इतने आसान क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। इसमें एक माइनस साइन भी लिखा होता है, माइनस साइन इसलिए लिखा होता है कि कॉमन एमिटर एम्पलीफायर में अगर वोल्टेज ऐसे भेजोगे आप, मान लो इनपुट वोल्टेज आप ऐसे भेजोगे ना, तो पता है आउटपुट वोल्टेज कैसा मिलता है, इसका उल्टा मिलता है। 180 डिग्री का फेज डिफरेंस होता है, 180 डिग्री का फेज डिफरेंस होता है, इसीलिए माइनस साइन लगा देते हैं कई बार। आप देखेंगे किताबों में कई बार आपको माइनस साइन लगा हुआ मिलेगा, तो थोड़ा सा इंफॉर्मेशन रहना चाहिए हमको कि क्यों माइनस साइन लगा होता है, है कि नहीं यार। तो माइनस साइन इसलिए लगा होता है बेटा, ठीक है। चलिए अब मैं आपको लास्ट चीज पढ़ाता हूं, that is called power gain. उसके बाद मैं आपको सिंबल बताऊंगा, ठीक है ना। पावर गेन देख लो आप, पावर गेन देखो क्या होता है। पावर गेन को एपी से डिनोट करेंगे, ऊपर रहेगा पावर आउटपुट, नीचे रहेगा पावर इनपुट, ठीक है। अच्छा, पावर का फॉर्मूला क्या होता है पता है आपको? आई स्क्वायर इंटू आर होता है ना, I square into R, I square multiplied by R, है ना। आउटपुट में क्या लिखोगे? डेल्टा आई सी का square into R output. Input में क्या लिखोगे बेटा? पावर, आई स्क्वायर आर में क्या लिखोगे? Delta I B is input current, इसका स्क्वायर इंटू आर इनपुट, ठीक है। I square into R, I square into R, इन दोनों का रेशियो कितना हो जाएगा पता है? Beta square. अरे हाँ, बीटा स्क्वायर है ये, multiplied by R output divided by R input, ये है आपका पावर गेन। खत्म।
ये है आपका बेटा पावर गेन, है ना। That's it, this is how amplifier is done and dusted. Amplifier से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं बेटा, एम्पलीफायर से ना भर भर के क्वेश्चंस आते हैं, अच्छे से कर लेना, ठीक है ना। तो यहां से शुरुआत हुई थी बेटा, इनपुट समझा दिया है, आउटपुट समझा दिया है, ठीक है। उसके बाद आपका करंट एम्पलीफिकेशन हो गया या फिर करंट गेन हो गया, यानी कि बीटा हो गया, अल्फा हो गया। उसके बाद आपका रिलेशन हो गया बेटा बीटा और अल्फा के बीच का, वोल्टेज गेन हो गया, पावर गेन हो गया, है ना। Everything is done and dusted. अब देखो एक सिंबल आप समझ लो बस लास्ट चीज कि सिंबल कैसा बनता है एक एम्पली सॉरी ट्रांजिस्टर का, वो देख लो आप, है ना। देखो यार ट्रांजिस्टर का सिंबल अगर मैं आपको बताऊं तो ऐसा बनता है। <clears throat> ये सिंबल है ट्रांजिस्टर का, ये सर्कल केसिंग बताता है, केसिंग, केस ऊपर से ग्लास की केसिंग लगी होती है, है ना। यहां पे बेस हो गया, यहां पे कलेक्टर हो गया, यहां पे एमीटर हो गया। पीएनपी देख लो और एनपीएन देख लो, दोनों का डायग्राम सेम है, बस ना डायरेक्शन का थोड़ा सा फर्क मिलेगा। मैं समझाता हूं डायरेक्शन का फर्क, ठीक है। डायरेक्शन का फर्क क्यों है मैं आपको बताता हूं। देखो हमने एनपीएन पढ़ा था अभी, राइट, एनपीएन हमने पढ़ा था बेटा। एनपीएन में बताओ तो इलेक्ट्रॉन कहां से कहां जा रहा है? सर एमीटर से बेस में जा रहा है, देख रहे हो, एमीटर से निकल के बेस की तरफ जा रहा है। तो करंट कहां से कहां जा रहा होगा? उल्टा, बेस से एमीटर। इलेक्ट्रॉन अगर एमीटर से बेस जा रहा है तो करंट कहां जाएगा? बेस से एमीटर। तो करंट अगर बेस से एमीटर जा रहा है ना, तो सिंबल में भी एरो जो है वो बेस से एमीटर बनाना होता है, खत्म। बेस से एमीटर बनाना होता है। तो एनपीएन में बेस से एमीटर का एरो आपको दिख रहा होगा, दिख रहा है सभी को दिख रहा है बेटा, बेस से एमीटर की तरफ एरो है ना। पीएनपी में उल्टा हो जाता है क्योंकि होल के जगह इलेक्ट्रॉन आ जाएगा, इलेक्ट्रॉन के जगह होल आ जाएगा, तो वहां पे डायरेक्शन एमीटर से बेस हो जाता है, उसमें डायरेक्शन जो है वो एमीटर से बेस हो जाता है, एमीटर से बेस ये रहा, ठीक है, एमीटर से बेस आपका ये रहा, ठीक है बेटा, डन डन एंड डस्टेड, है ना। चलो एक आध क्वेश्चन करवाता हूं मैं आपको, ठीक है ना। अच्छा एक बार क्वेश्चन ये आया, चलो कुछ क्वेश्चंस करवाते हैं, बाकी थ्योरी अपना पूरा खत्म है, ठीक है, theory challenge done and dusted है। थोड़ा सा अब टाइम है, क्वेश्चन कर लो, है ना यार, थोड़ा सा क्वेश्चन क्वेश्चन कर लो, आ जाओ। अच्छा ये सबसे सबसे सिंपल सवाल, सन 2001 क्या बोला, आईसी अपॉन आईई बराबर गिवन है 0.98, है ना। फाइंड करंट गेन, Find current gain. Logic gates कल, कल होगा लॉजिक गेट्स। बताओ तो ये जो गिवन है वो क्या है, और ऑप्शंस पता है क्या क्या है? ऑप्शंस है 49, ऑप्शन बी है आपका 98, ऑप्शन सी है बेटा आपका 4.9 एंड ऑप्शन डी है आपका 25.5। देखो यार, जो गिवन है वो अल्फा है क्योंकि लेस देन 1 है, ये अल्फा गिवन है, और जो पूछ रहा है वो बीटा है, जो पूछ रहा है आपसे वो बीटा है। तो बीटा बराबर alpha upon 1 minus alpha, ऐसा सब, सब फॉर्मूले हैं आपके पास। You have everything बेटा, मैंने सारा आपको यहाँ पे डेराइव करके दिया। देखो बीटा बराबर alpha upon 1 minus alpha, बस यही लगाना है। तो बीटा बराबर alpha upon 1 minus alpha लगाओगे, you will be done and dusted, है ना। तो लगा लो alpha upon 1 minus alpha, alpha की वैल्यू है 0.98 अपॉन 1 माइनस 0.98, है ना। मेरे ख्याल से इसका आंसर कुछ 49 आता है, 49 is the correct answer, ठीक है। सन 2001 में क्वेश्चन आया था। अच्छा 2000 में यानी कि 2000 में, ईयर 2000, खाली फॉर्मूला पूछा था इसी का, only formula, nothing else, only formula is what they asked, simple, है ना। 80 का 49 आ रहा है ना बेटा, 80 का 49 आ रहा है ना। चलिए बहुत बढ़िया, और क्वेश्चन करवाते हैं आपको, ठीक है। एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, मॉडर्न फिजिक्स में हमेशा से मैंने एक बात बोली है आपको कि बेटा मॉडर्न फिजिक्स अगर अच्छा करना है, चाहे वो सेमीकंडक्टर हो, ठीक है, चाहे वो एटम्स हो, चाहे वो न्यूक्लियाई हो, कोई सा भी चैप्टर हो, अगर आप अपना मॉडर्न फिजिक्स अच्छा करना चाहते हैं ना, पीवाईक्यू पूरा सॉल्व कर दीजिए, पूरा पीवाईक्यू उठाइए एक सिरे से खत्म कर दीजिए पूरा। मैं आपको आपकी जानकारी के लिए बताऊं, लॉजिक गेट छोड़ भी दो आप, लॉजिक गेट छोड़ दो तो 90 क्वेश्चंस हैं बेटा पीवाईक्यू में, खाली सेमीकंडक्टर के 90 क्वेश्चंस हैं। क्या आप ये चाहते हो कि कल टुमारो एक सेशन रखा जाए जहां पे ये सारे 90 क्वेश्चंस अपन ट्राई करें? 90 के 90 हो जाएंगे। रीजन क्या है ना, सेमीकंडक्टर जल्दी जल्दी निकलता है, थोड़ा बायोलॉजी टाइप होता है, है ना, कि ये क्वेश्चन है इसका आंसर ये होगा, ये क्वेश्चन है इसका आंसर ये होगा, ये क्वेश्चन है इसका आंसर ये होगा, खड़ाखट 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 निकलता जाता है। इसीलिए बोल रहा हूं कल एक सेशन रखते हैं, सारे 90 के 90 क्वेश्चंस खत्म करते हैं। सेमीकंडक्टर का आज आपने थ्योरी चैलेंज खत्म कर लिया, Today you have completed theory challenge, कल अपन पीवाईक्यू चैलेंज खत्म कर देंगे। मॉडर्न फिजिक्स में पीवाईक्यू बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी क्या, पीवाईक्यू एनफ है। आप 50 मैंडेटरी क्वेश्चन भी मत करो उसमें, तो आप खाली पीवाईक्यू करके जाओ, पूरे तरीके से करके जाओ, निचोड़ दो पूरा पीवाईक्यू को, कोई भी क्वेश्चन बचना नहीं चाहिए, इस तरीके से करके जाओ और देखो आप मॉडर्न फिजिक्स में एक भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा, एक भी क्वेश्चन आपका बाहर से नहीं आएगा, सारे क्वेश्चन आप सॉल्व करके आओगे, इसकी मेरी गारंटी है, ठीक है। तो कल लॉजिक गेट्स भी पढ़ लेंगे दिन में और कोशिश करेंगे कि शाम को जो क्लास होगा उसमें लॉजिक गेट्स का भी क्वेश्चन हो जाए पीवाईक्यू वाला। तो कल का दिन मॉडर्न फिजिक्स में सेमीकंडक्टर और लॉजिक गेट्स के पीवाईक्यू के नाम रहने वाला है, ठीक है, प्रैक्टिस उसकी होने वाली है आज। लेकिन 5 बजे आप, आपका ग्रेविटेशन का प्रैक्टिस रहे, ठीक है, ग्रेविटेशन का प्रैक्टिस सेशन रखा है आज 5 बजे, वही अपना 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट मैंडेटरी क्वेश्चंस आज हम लोग करेंगे, ठीक है। चलिए बेटा, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। थ्योरी मैंने वैसे भी पूरा करवा ही दिया है आज के लिए, है ना। आपको मैं बता दूं कि प्लस और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन की ऑफरिंग है आपके लिए हमारे पास, और अच्छे ऑफर्स आए हुए हैं बेटा उसमें अभी, ठीक है। ये ऑफर बार बार नहीं आता है, right now you are having good offers in that. उससे पहले revise comprehensively for NEET UG 2022, कैसे रिवाइज करना है? मॉक टेस्ट के थ्रू। आप लोगों ने मॉक टेस्ट के लिए एनरोल किया क्या खुद को? अगर अभी तक नहीं किया बेटा तो करो, है ना। Mock test for NEET UG के लिए एनरोल करो खुद को आप। 4 free full length mock test आपको मिल रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। 26 जून, 2 जुलाई, 9 जुलाई और 14 जुलाई को ये होने वाला है, ठीक है। आप इसमें एनरोल कर सकते हैं खुद को, जीजी लाइफ कोड आप लगा लीजिए और 4 मॉक टेस्ट आप दीजिए, बहुत बढ़िया आपकी तैयारी हो जाएगी। ऑल इंडिया रैंक प्रिडिक्शन भी मिल जाएगा आपको। And this is curated in line with latest exam pattern. Latest जैसा भी नीट का एग्जाम चल रहा है उस हिसाब से इसको क्यूरेट किया गया है। टेस्ट अवेलेबल है हिंदी और इंग्लिश दोनों में, जो कि बहुत अच्छी बात है, ठीक है। इसके अलावा बेटा नीट की नींव ये बैच आ रहा है 2024 के लिए, 22 जून से स्टार्ट हुआ है ये बेटा, इसको भी आप डेफिनेटली ज्वाइन करिए। और ऑफर की बात करें तो 40% का ऑफ है when you take plus combo, यानी कि प्लस और, अ, आपका सीबीएसई, और 37% का ऑफ है जब आप एक साल का ये कॉम्बो लेते हैं, 2 साल में 40% का ऑफ है। और जब आप आइकॉनिक लेते हैं बेटा तो 30% और 28% का ऑफ आपको मिल जाता है in the combo of Iconic and your NEET, I mean CBSE subscription, ठीक है। तो जीजी लाइफ कोड आप लगा सकते हो। हमारा भी नया बैच बहुत जल्द आने वाला है फर्स्ट ऑफ जुलाई से neet 2023 के लिए। तो जो भी बच्चे 2023 की प्रिपरेशन कर रहे हैं आप हमारे साथ आके आराम से पढ़ सकते हो प्लस में when you take the subscription, ठीक है। चलिए, तो I hope आपको क्लास अच्छी लगी है, है ना। Do let me know in the comment box, do let me know in the Instagram stories also. ये नोट्स अभी के अभी तुरंत शेयर कर रहा हूं आपको, और आप ये नोट्स आज रिवाइज कर लेना। 5 बजे मिलते हैं बेटा ग्रेविटेशन के साथ, और कल मिलते हैं लॉजिक गेट्स के साथ, ठीक है ना। चलिए, bye bye, have a nice day, see you soon.